Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. तो all the class 12 history students, अब हम पढ़ेंगे क्लास 12 हिस्ट्री का chapter two kings farmer and town. ठीक है, ब्रिक्स बीट्स बोन्स चैप्टर हम पढ़ चुके हैं। उसमें हमने क्या पढ़ा था? हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा था। एंड अब आज का जो ये चैप्टर होने वाला है ये उससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है। यहाँ हम पढ़ने वाले हैं हमारे इंडिया के बहुत ही, आप समझो कि इतने पावरफुल एम्पायर्स के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। आपने बहुत सारे हमारे पावरफुल रूलर्स का नाम सुना होगा, जैसे कि चंद्रगुप्त मौर्य, अशोका जी। तो इन सब के बारे में डिटेल में आज मैं आपको इस चैप्टर में पढ़ाने वाली हूँ। और बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है कि क्या बोरिंग सा चैप्टर होगा एंड ऑल दैट, नहीं, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। So let's begin this chapter. तो चैप्टर का नाम है किंग्स फार्मर एंड टाउन। एक बार चैप्टर के नाम को पढ़ लेते हैं। सबसे पहले तो हम किंग, किंगशिप, ठीक है, एम्पायर्स के बारे में जानने वाले, इसलिए किंग्स नाम है। फार्मर जो है बेसिकली हमें पता चलेगा इसमें थोड़ा बहुत लोकल पीपल के बारे में भी, इसलिए। एंड टाउन्स, टाउन्स बहुत जरूरी है क्योंकि गाइस जैसे आपने हड़प्पा में पढ़ा, मैं हड़प्पा में आपको कहती थी भाई उन लोगों के शहर होते थे और वो चीज़ काफ़ी बड़ा चढ़ा के बताई थी मैंने आपको, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा पुराना ज़माना था। उस समय में इतने वेल प्लान टाउन थे हड़प्पा में, हड़प्पन सिविलाइजेशन में। अब यहाँ पे हम जिस टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं वो हो रहा है सिक्स हंड्रेड बी सी ई से सिक्स हंड्रेड सी ई का। इस समय में भी टाउनशिप डेवलप हो रही थी हमारे कॉन्टिनेंट में, तो वो हम इसमें पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो टाइम पीरियड क्या होने वाला है हमारे यहाँ पे 600 बीसीई से 600 सीई। अभी पिछले वाले चैप्टर में ब्रिक्स बीट्स बोन में मैंने आपको बीसीई सीई टाइमलाइन समझाई थी, अगर याद नहीं है तो उस वीडियो में से जाके आप समझ लेना, क्योंकि मैंने बहुत अच्छे से समझा दिया था, एक एक डाउट क्लियर कर दिया था बीसीई एंड सीई क्या है। अगर एक बार छोटा सा यहाँ भी बता देती हूँ, जैसे आपको याद होगा सिक्स सेवन में हमने जब पढ़ी थी टाइमलाइन तो हम कहते थे BC and AD, remember before Christ और एनो डोमिनी, याद है आप लोगों को? याद ही होगा। तो ये जो बीसीई है ये बिफोर क्राइस्ट है और जो ये सीई है दिस इज एनो डोमिनी। ठीक है, बस इनका एक दूसरा नाम है। जब बिफोर क्राइस्ट बोलते हैं हम मतलब बीसीई है यानी कि बिफोर कॉमन एरा, और जब एडी हम कहते हैं एनो डोमिनी वो है ये सीई। कुछ और कंफ्यूजन क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। तो चलो शुरू करेंगे हम चैप्टर को। अब चैप्टर शुरू करने से पहले एक बस आपको इन्फॉर्मेशन मुझे और देनी है, वो है हिस्ट्री में बहुत लेंदी आपको एनसीईआरटी लगती है। वैसे तो मैं पढ़ा दूंगी तो कोई टेंशन की बात नहीं है आपको, बट फिर भी काफ़ी आपको लगता है कि इतने सारे चैप्टर्स को हम याद कैसे रखेंगे, तो उसके लिए आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपकी दीदी है यहाँ पे। तो ये देख सकते हो आप, ये है हैंड रिटन नोट्स। ये मैंने पूरे चैप्टर के नोट्स जो हैं आपके ऑलमोस्ट फिफ्टीन पेजेस के अंदर पूरा चैप्टर के कंसोलिडेटेड नोट्स है, ये मैंने खुद बनाए हैं और हैंड रिटन नोट्स है। ये सारे के सारे नोट्स आपको मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे मिल जाएंगे। आईडी का लिंक आपको कहीं ना कहीं से ज़रूर मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से या मेरे चैनल पे जाके आप चेक कर सकते हो। मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे सिर्फ हिस्ट्री नहीं, इनफैक्ट पॉलिटिकल, ज्योग्राफी, इंग्लिश सभी चैप्टर्स के आपको हैंड रिटन एंड टाइप्ड दोनों नोट्स मिलेंगे, जो बहुत ही स्टूडेंट फ्रेंडली लैंग्वेज के हैं।
जिससे पढ़ के आपको चैप्टर आसानी से लर्न भी हो जाएगा। समझा तो मैं दूंगी बट कॉन्सेप्ट्स को लर्न करते हुए आपको रट्टा नहीं पढ़ना पड़ेगा, ये ईजी लैंग्वेज आपको समझ में आ जाएगी। तो अगर ये नोट्स तुम्हें एक्सेस करने तो you can go and check out my Instagram ID. तो ये रहे हमारे पूरे के पूरे हैंड रिटन नोट्स, तो ये जाके आप चेक कर सकते हो वहाँ से। तो अभी बिना कोई टाइम वेस्ट करे हम शुरू करते हैं अपने चैप्टर को, Kings farmer and town, ठीक है। तो अब देखो जैसे ही हमने चैप्टर ये शुरू करा है तो हमें पहले बता रखा है हम कौन से समय की बात करने वाले हैं। देखो जब हड़प्पन सिविलाइजेशन एंड हो गई थी ना, मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी बताना हड़प्पन सिविलाइजेशन एंड कब हुई थी। पिछले पूरे चैप्टर में हमने बहुत बार पढ़ा कि इस समय में जाके हड़प्पन सिविलाइजेशन एंड हो गई थी, तो बताना कौन से समय में हुई थी। तो उस समय के भी पंद्रह पंद्रह सौ ईयर्स बाद जो है ये इस टाइम पीरियड में हम पढ़ेंगे, समझे। मतलब कि हड़प्पन सिविलाइजेशन एंड, उसके बाद 1500 साल बीत गए, उसके बाद की कहानी अब हम शुरू करेंगे। उसके बीच में क्या हुआ वो हमें नहीं पता। हड़प्पन सिविलाइजेशन एंड होने के भी 1500 साल बाद जो है हमें एग्जैक्वेशन करे। अब हमें कैसे पता चलता है भाई, कभी एग्जैक्वेशन करी हमने, कुछ चीज़ें बाहर निकल के आई, उनको हमने पढ़ा, हमने मतलब हिस्टोरियंस ने पढ़ा और उनसे उन्होंने हमारा पास्ट जो है गैदर करा। हमें ऐसे ही नहीं पता चल जाता, जब खुदाई होती है कहीं से सिक्के निकले, कहीं से कोई बिल्डिंग निकल गई, कहीं से इंस्क्रिप्शन निकली। इस पूरे चैप्टर में आप इंस्क्रिप्शन इंस्क्रिप्शन पढ़ते रहोगे। तो मैं तुम्हें बताती हूँ इंस्क्रिप्शन क्या होती है। इंस्क्रिप्शंस क्या होती है भाई, बहुत ये पुराने ज़माने में ना, जैसे किसी सॉलिड मटीरियल के ऊपर, जैसे कोई स्टोन हो गया, कोई तांबे का, तांबा पता है ना, कॉपर जो होता है, कॉपर की प्लेट है, उसके ऊपर अगर एनग्रेविंग करके, एनग्रेविंग मतलब खुदाई करके ऐसे कुछ लिखा जब जाता है, जैसे आपने कभी-कभी देखा होगा वॉल्स के ऊपर, हम टेम्पल में कई बार वॉल्स पे देखते हैं तो वहाँ पे नाम लिखे होते हैं, वहाँ पे काफ़ी कुछ लिखा होता है। जब भी वॉल के ऊपर या किसी सॉलिड सरफेस के ऊपर लिखा जाता है तो उसे क्या बोलेंगे हम, वो इंस्क्रिप्शंस होती है। तो इस पूरे चैप्टर में हम पढ़ेंगे, हमने खुदाई करी इंडिया में, हमारे यहाँ पे जब ब्रिटिशर्स का रूल था वहाँ पे पूरी एएसआई खुदाई करती थी, तो बहुत सारे इंस्क्रिप्शंस बाहर आई और उन इंस्क्रिप्शंस को पढ़ के हमें पता चला हमारे पास्ट के बारे में कि भाई इंडिया में भी इतने बड़े बड़े एम्पायर्स हुआ करते थे।
नहीं जब हमारे
हमारे यहाँ पे खुदाई हुई तब जाके पता चलता है ये हमारी सेंचुरी के अंदर कि इंडिया में तो इतने बड़े बड़े एम्पायर्स थे। पहले हड़प्पन सिविलाइजेशन पता चली एंड then this also, ठीक है। तो चलो कंटिन्यू करते हैं हम अपने चैप्टर को। तो अब सबसे पहले हमें बताया गया है मेजर डेवलपमेंट्स जो हड़प्पन सिविलाइजेशन एंड होने के भी 1500 सालों बाद हमारे सब कॉन्टिनेंट में हुए थे, यानी कि हमारे इंडिया में हुए थे। सबसे पहला ये है कि ये कौन सा टाइम पीरियड की बात हो रही है, 600 बीसीई से 600 सीई का ऋग्वेदा कंपोज हुई थी, ठीक है, बाय द पीपल जो रह रहे थे इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरीज पे ऋग्वेदा कंपोज होनी स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। नेक्स्ट जो है मेजर डेवलपमेंट्स जो इस पीरियड में होते हैं, कौन सा पीरियड, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, बताओ मेजर डेवलपमेंट्स जो हुए थे 600 बीसीई से 600 सीई में, तो आपको क्या क्या लिखने हैं ये देख लो आप। सबसे पहले एग्रीकल्चर बहुत डेवलप होने लग गया था हमारे पूरे कॉन्टिनेंट के अंदर, नॉर्थ इंडिया में, डेक्कन प्लेट्यू में, कर्नाटका में जो है एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस स्टार्ट होने लगी थी, तभी चैप्टर का नाम है Kings farmers, ठीक है। एग्रीकल्चर होना स्टार्ट हो चुका था, पेस्टोरल पॉपुलेशन सेटलमेंट होने लगी थी डेक्कन में। पेस्टोरल मतलब कि स्मॉल स्मॉल विलेजेस बन गए हैं, वहाँ पे लोग खेती कर रहे हैं और वहाँ पे लोग रह रहे हैं। डेक्कन प्लेट्यू के अंदर जो है पेस्टोरल पॉपुलेशन की सेटलमेंट हो गई थी। अब एक चीज़ और हुई थी डिस्पोजल ऑफ डेड में। डिस्पोजल ऑफ डेड मतलब जब, अ, कोई किसी की मृत्यु हो जाती है तो जब उनको जो है बरी करा जाता है तो उस समय पे डिस्पोजल ऑफ डेड के ऊपर ना एक मेगालिथ्स नाम के स्टोन के एलैबोरेट स्ट्रक्चर बनाए जा रहे थे, ठीक है। आप यहाँ इस फोटो में देख सकते हो, ये है एक मेगालिथ। क्या होता है मतलब कि जैसे किसी की, किसी को बरी कर दिया गया ना तो उसके ऊपर ऐसा स्टोन का इलेबोरेट सा स्ट्रक्चर बनाया गया है और ये मेजरली हो रहा था सेंट्रल एंड साउथ इंडिया में फ्रॉम फर्स्ट मिलेनियम बीसीई, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, एग्जाम में डायरेक्ट वन मार्कर क्वेश्चन आएगा और जो मैं वन मार्कर बोलूँ वो आपको एग्जाम में दिखेगा भी, तो ध्यान रखना, ठीक है। तो फर्स्ट मिलेनियम बीसीई से मेगालिथ्स, मेगालिथ्स क्या है, इलेबोरेट स्टोन स्ट्रक्चर्स जो डेड को बरी करने के बाद उसके ऊपर बना दिया जाता था, ठीक है। और ये सेंट्रल और साउथ इंडिया में बहुत ज़्यादा हमें दिखने स्टार्ट हुए, ठीक है। और फिर जो है हमें धीरे धीरे और समझ में आया कि क्या क्या चेंजेस हुए थे। फिर धीरे धीरे हमें कुछ कुछ सिटीज़ के अवशेष मिलने शुरू हुए। अब ऐसे क्या खुदाई हुई, ऐसी कुछ जगह ऐसे बिल्डिंग निकली कि ऐसा लग रहा है ये तो सिटी टाइप लग रहा है, ठीक है। सिटी, एम्पायर, किंगडम्स, बहुत सारी चीज़ें हमें पता चलनी शुरू हो जाती है। तो मेजर डेवलपमेंट्स क्या हुए थे आफ्टर 1500 साल के पीरियड हड़प्पन सिविलाइजेशन एंड होने के बाद? Rigveda was composed, agriculture practice हमारी कंट्री में शुरू हुई और साथ ही के साथ में पेस्टोरल पॉपुलेशन स्टार्ट हुई डेक्कन प्लेट्यू में। और ये जो मेगालिथ्स है इसे आपको जरूर लिखने हैं, ये चार पॉइंट मेंशन करें फुल मार्क्स आपको मिल जाएंगे। तो ये चेंजेस आए थे हमारे यहाँ पे after the end of Harappan civilization और उसके भी 1500 साल बाद, ठीक है। अब आते हैं हम, ये क्वेश्चन आता है, मैं तो तुम्हें पहले ही बता चुकी हूँ कि भाई हमें कैसे पता चल रहा है। मैं तुम्हें कह रही हूँ मेगालिथ्स बनने शुरू हुए, मैं तुम्हें कह रही हूँ एग्रीकल्चर प्रैक्टिस शुरू हो गई, मैं तुम्हें कह रही हूँ शहर बनने शुरू हो गए थे, तो ये सब हमें कैसे पता चलता है? तो हमारे को ये पता चलाने के लिए हिस्ट्री में होती है बहुत सारी सोर्सेज। ऐसे हमने इलेवेंथ में भी पढ़ा था कि क्या होती है हिस्ट्री में सोर्सेज, ज़्यादातर यही होती है जैसे कि इंस्क्रिप्शंस। इंस्क्रिप्शन बता तो दिया मैंने, जैसे कि कोई सॉलिड सरफेस के ऊपर अगर कुछ लिखा होता है ऐसे कुछ एनग्रेविंग करके तो उसे इंस्क्रिप्शन कहते हैं, ठीक है। टेक्स्ट यानी कि कोई प्रॉपर आपको नोटबुक मिल गई है, नोटबुक मतलब कोई जैसे वहाँ हमने टैबलेट्स पढ़ी थी रोमन एम्पायर की, यानी कि कुछ आपको टेक्स्ट मिल गया है पूरा कि लिखा हुआ है वहाँ पे कुछ, ठीक है। कॉइन्स, कॉइन्स बहुत इंपॉर्टेंट रहते थे हमें हमारी हिस्ट्री जानने के लिए कि वहाँ से रूलर की फ़ोटो पता चल गई, जो नीचे लिखा हुआ है, अच्छा कौन सी लैंग्वेज में लिखा हुआ है, अच्छा यहाँ पे सिंबल भी यूज़ करा है, और बहुत सारे विजुअल मटीरियल, जैसे कि आपको पता है हमारे यहाँ पे इतने सारे हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स है, अशोका के जो पिलर्स थे उनके ऊपर जो, अ, बातें लिखी गई थी उनको भी हमने रीड करा और वो पिलर्स भी हमारे लिए एक विजुअल मटीरियल हिस्टोरिकल एविडेंस की तरह काम करते हैं। तो हमने इतना ब्यूटीफुल पास्ट अपना कैसे जाना, इतना ग्लोरीफाइड पास्ट कैसे जाना, वन मार्कर क्वेश्चन आएगा सीधा कि हमें अपनी हिस्ट्री के बारे में कैसे पता चल रहा है। नंबर वन इंस्क्रिप्शन से, नंबर टू टेक्स्ट से, थर्ड कॉइन्स, विजुअल मटीरियल, ये लिख दोगे फुल मार्क्स, ठीक है। तो अभी जो है आपको समझ में आ गया है चैप्टर की स्टार्टिंग। अब आते हैं हम टॉपिक नंबर वन के ऊपर, जो है प्रिंसिप एंड पियादसी। मैंने इतना टाइम लगा के आपको चैप्टर की स्टार्टिंग इसलिए समझाई है जिससे चैप्टर आपको समझ आए। जब आप स्टार्टिंग में ही समझ नहीं पाते हो ना कि पढ़ना क्या है चैप्टर के अंदर, तो फिर आपको पूरा चैप्टर में इंटरेस्ट नहीं जागता है। तो अब आप समझ चुके हो ये जो हमारा ग्लोरीफाइड पास्ट के बारे में जानेंगे हम बेसिकली, और कुछ चेंजेस हम पढ़ चुके हैं जो होने शुरू हो गए थे। एग्रीकल्चर हो रहा था, किंगडम्स बन रहे थे, अब उन किंगडम्स के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। पहला टॉपिक है आपका प्रिंसिप एंड पियादसी। ये क्या है भाई? तो देखो जेम्स प्रिंसिप, इनका नाम याद रखना, इनकी कास्ट को यहाँ पे टाइटल बना रखा है प्रिंसिप एंड पियादसी। तो जेम्स प्रिंसिप एक ऑफिसर थे ईस्ट इंडिया कंपनी की मिंट में। मिंट क्या होती है? जहाँ पे कॉइन छापे जाते हैं ना, मतलब आप वो समझ लो, मिंट में ये एक ऑफिसर थे, ठीक है। इन्होंने हमारे एक बहुत मेजर डेवलपमेंट करा था एपिग्राफी में। एपिग्राफी क्या होती है? स्टडी ऑफ इंस्क्रिप्शंस। बुक में देख लेना, साइड में डेफिनेशन देखिए। एपिग्राफी मतलब इंस्क्रिप्शन को स्टडी करने में इनका एक बहुत मेजर योगदान था। और वो क्या था कि इन्होंने ब्राह्मी और खरोस्ती लैंग्वेज की जो स्क्रिप्ट है उसको डिसाइफर करा। अब तुम कहोगे दीदी ये क्या हो रहा है, हमें तो समझ में नहीं आ रहा, स्क्रिप्ट डिसाइफर करी। तो आपको याद होगा कि हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था कि जो हड़प्पा वालों की लैंग्वेज है उसकी स्क्रिप्ट हमें आज तक नहीं पता, तभी हम उनके बारे में और नहीं पता लगा पा रहे हैं। अगर उनकी स्क्रिप्ट पता होती तो पता नहीं क्या क्या हम उनके बारे में जान पाते। तो ये दो लैंग्वेजेस कौन सी मैंने बताई आपको, ब्राह्मी और खरोष्टी, ठीक है, ये ब्राह्मी और ये खरोष्टी, इन दोनों जो लैंग्वेजेस थी इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करा गया था। आप समझ लो दो लैंग्वेज, जैसे इंग्लिश हिंदी लैंग्वेज है, फ्रेंच संस्कृत लैंग्वेज, वैसे ही मान लो तुम सिंपली पुराने ज़माने की दो लैंग्वेजेस है, कौन सी, ब्राह्मी और खरोष्टी। अब ये जो ब्राह्मी और खरोष्टी है इसकी जो स्क्रिप्ट थी इसको बहुत बार यूज़ करा जाता था। अर्ली इंस्क्रिप्शन, नीचे से कोई इंस्क्रिप्शन निकली उस पर ब्राह्मी लिखी है, किसी पे खरोष्टी लिखी है, किसी पे किसी कॉइन पे लिखा है ब्राह्मी खरोष्टी में नाम। ये देख भी सकते हो आप, ये ब्राह्मी स्क्रिप्ट है, देख सकते हो आप, समझ में अगर आया आपको तो। और ये है खरोष्टी स्क्रिप्ट, बुक में ये गिवन है हमारे को, ये खरोष्टी स्क्रिप्ट है, वो ब्राह्मी स्क्रिप्ट है। अब इसको डिसाइफर कर लिया भैया ये जेम्स प्रिंसेप जी ने, सोचो कितना इंटेलिजेंट काम करा है इन्होंने। तो इसको डिसाइफर होने के बाद हमें बहुत मेहनत हुई, हमें बहुत ज़्यादा मतलब हेल्प हुई हमारी हिस्ट्री के जाने में। अब डिसाइफर करना मतलब क्या होता है, जैसे कि आपको पता होगा हिंदी की लिपि है देवनागरी, याद है ना, हम क्लास सिक्स सेवन में हमारे को हिंदी ग्रामर में पूरा लिपि के ऊपर एक बॉक्स बना के लर्न करना होता था, हिंदी की लिपि देवनागरी, अंग्रेजी की लिपि रोमन, उर्दू की लिपि क्या है। तो लिपि को, लिपि जो होती है उसी को हम कहते हैं डिसाइफर करना। तो जो ये ब्राह्मी और खरोष्टी की जो लिपि थी, समझ गए, जो उसकी लिपि थी वो डिसाइफर कर ली हमारे जेम्स प्रिंसेप जी ने, और वो डिसाइफर हो गई तो मतलब ये पूरी लैंग्वेज में जो लिखा है जेम्स प्रिंसेप जी पढ़ के समझ सकते हैं, मतलब उन्हें समझ में आ जाएगा यहाँ पे क्या लिखा है। तो वो जो इस पे जो कुछ भी इस डॉक्यूमेंट में पास्ट के बारे में बताया गया है वो जान गए, समझ गए। तो उससे इतना कुछ हमें हमारी हिस्ट्री के बारे में पता चला। तो thanks to James Prinsep ji, इन्होंने पता लगाया। ये और भी बहुत सारे लोग ये, बट हाँ मेजरली तो बताया जाएगा इंडियन भी थे और साथ में और भी बहुत सारे लोगों ने मिलकर जो है ये हमारी ब्राह्मी एंड खरोष्टी स्क्रिप्ट्स को पता लगा लिया। तो मेजर जो है ये याद रखना, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, ब्राह्मी खरोष्टी स्क्रिप्ट किसने डिसाइफर करी थी? भाई जेम्स प्रिंसेप जी ने करी थी इनको डिसाइफर।
ठीक है, अब मेन चीज़ जो हमें बताई गई है इसमें ये भी है दैट बहुत सारी इंस्क्रिप्शन ऐसी थी। प्रिंसिप तो समझ में आ गया ना इस टॉपिक का नाम प्रिंसिप क्यों है, क्योंकि जेम्स प्रिंसिप ने ये दो भाषाओं की स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट मतलब लिपि समझ लो आप, डिसाइफर करी थी, इससे उनको पढ़ना बहुत आसान हो गया। अब पियादसी का मतलब क्या है, तो देखा पियादसी मतलब होता है pleasant to behold, pleasant to behold मतलब कि बहुत प्यारा, आप मानो कोई इंसान जो बहुत ज़्यादा प्यारा हो उसको पियादसी कहा गया है, प्लीजेंट टू बिहोल्ड। अब ये जो प्लीजेंट टू बिहोल्ड या पियादसी वर्ड है ये बहुत सारी इंस्क्रिप्शंस में अशोका के लिए यूज़ हो गया गया था, यानी कि सम्राट अशोक के लिए ये यूज़ हुआ गया था। तो उसके बाद अभी आगे हम लास्ट चैप्टर मतलब लास्ट ऑफ द चैप्टर में और समझेंगे इसके बारे में। तो हमें ये भी पता चला कि भाई पुराने ज़माने में बहुत सारी इंस्क्रिप्शन में जो है अशोका को क्या बोला गया था, पियादसी बोला गया था। बस यहीं तक था आपका ये वाला टॉपिक। बस यही है कि प्रिंसिप मतलब जेम्स प्रिंसिप ने ब्राह्मी खरोष्ठी डिसाइफर करी और पियादसी मतलब कि बहुत सारी हमारी इंस्क्रिप्शन के अंदर अशोका को पियादसी बोला गया था। ठीक है, तो ये जो अब स्कॉलर्स को अब पता चल गई भाई ब्राह्मी लैंग्वेज में क्या लिखा है, खरोष्ठी लैंग्वेज में क्या लिखा है, ये देख सकते हो आप ये स्क्रिप्ट के अंदर ये कुछ डिसाइफर हो भी रखी है, कोई फोटो मुझे दिखी थी तो I thought कि हाँ यहाँ पे ये देखो इस वाले साइन का मतलब क्या है, इस वाले साइन का मतलब क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है। तो अब जब पता चल गया, पढ़नी आ गई हमें इनकी भाषा, तो उसके बाद बहुत सारे हमारे इंडियन के, इंडियन और जितने भी ब्रिटिश है उस समय पे ए एस I के बहुत सारे लोगों ने मिलकर फिर हमारा टेक्स्ट पढ़े, बहुत सारे इंस्क्रिप्शंस पढ़ी और फिर इंडिया की डायनेस्टीज़ के बारे में जानना शुरू करा। उसके बाद हमें अपनी अलग अलग dynasty, Mauryan dynasty, Gupta dynasty, इन सब डायनेस्टीज़ के बारे में पता चलना हमारे को शुरू हो गया। ठीक है, तो ट्वेंटी सेंचुरी से जो है पूरा का पूरा हमारा फोकस हो गया कि भाई इंडिया की हिस्ट्री जानना शुरू करते हैं। तो चलो आते हैं अब हम अपने टॉपिक पे, अब देखते हैं कि इन लोगों ने क्या-क्या पता लगाया इंस्क्रिप्शन वगैरह पढ़ के। तो आते हैं हम अपने टॉपिक नंबर टू पे, the earlier states 2.1 the 16 Mahajanapadas. इसके बारे में आपने ज़रूर सुना होगा कि हमारे यहाँ पे महाजनपद्स थे। तो इस चैप्टर में आप बहुत डिटेल में आप महाजनपद्स के बारे में पढ़ने वाले हो। ठीक है, तो देखो six century B C E, six century B C E बहुत मेजर टर्निंग पॉइंट रहता है हमारी हिस्ट्री के अंदर। क्यों रहता है, अब मैं एक बार दोबारा दोबारा तुम्हें समझा देती हूँ। ये देखो, ये है हमारी टाइमलाइन, ठीक है, ये आया वन, ये आया हमारा बी सी ई और ये आया सी ई। तो आप समझ लो सिक्स सेंचुरी बी सी ई से जो है, इसके बाद से जो है हमें बहुत सारी अलग-अलग अपनी हिस्टोरिकल डायनेस्टीज़ के बारे में पता चलना शुरू हो गया कि भाई ये वाली डायनेस्टी जो है इस टाइम पीरियड की थी। सिक्स सेंचुरी बी सी ई के बाद हमें इतनी सारी डायनेस्टीज़ के बारे में पता चला, तभी इसे major turning point in history बोला है। और ये पता है कैसे चलती है ये वाली टाइमलाइन हमारी, ये देखो ये सिक्स के बाद फाइव आएगा, ये फोर आएगा, ये थ्री आएगा, ये टू आएगा, ये वन आएगा, ठीक है। फिर यहाँ से ये टू थ्री फोर फाइव सिक्स ये लाइन ऐसे चलती है, ठीक है? तो मतलब सिक्स सेंचुरी बीसीई पुराना है फिफ्थ सेंचुरी बीसी उससे एक साल बाद है। समझ गए मेरी बात को? फिर fourth century BC but CE से फिर वन टू थ्री फोर बिल्कुल वैसा ही हमारा चलेगा। तो यहाँ पे मैं एक फ़ोटो लगा दूँगी जिससे तुम समझ जाओ कि ये लाइन कैसे चलती है। मैंने ब्रिक्स बीच बोन वाले चैप्टर में भी समझा दिया था। तो इस चैप्टर में मेजर हमारा फोकस है सिक्स सेंचुरी बी से सिक्स सेंचुरी सीई तक का। इतने लंबे समय का हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। और ये मेजर चेंजेस आए थे सिक्स सेंचुरी बी के बाद हमारी कंट्री के अंदर, हमारे सब कॉन्टिनेंट में। उन मेजर चेंजेस के ऊपर डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। तो क्या क्या मेजर चेंजेस आए थे, ये मैं यहाँ पे मार्क करती हूँ वन मार्क क्वेश्चन ठीक है? एग्जाम में दिख जाएगा आपको। बताओ सिक्स सेंचुरी बीसी के बाद मेजर क्या क्या चेंजेस आए थे हमारे सब कॉन्टिनेंट में। पहला आयरन का यूज़ होना स्टार्ट अब हमें कैसे पता चला आयरन का यूज़ होना स्टार्ट हो गया था? भाई वो हिस्टोरियंस का काम है, वो पता लगा लेते हैं। उन्होंने एग्जाकेवेशन करी, उन्हें पर्टिकुलर टाइम पीरियड से आयरन टूल्स मिलने शुरू हो गए। आयरन टिप प्लॉ प्लॉ मिला, हल होता है ना, वो उसमें आयरन की टिप लगी हुई थी। आयरन के वेपन्स मिलने शुरू हो गए तो मतलब आयरन स्टार्ट हो गया था यूज़ होना हमारे यहाँ पे इस दौरान, ठीक है? अर्ली स्टेट्स अर्ली स्टेट्स मतलब राज्य बनने शुरू हो गए थे सिटीज़ बननी शुरू हो गई कॉइनेज डेवलप हो गई, सोने के सिक्के, तांबे के सिक्के अलग अलग सिक्के मिलने शुरू हो गए थे। और साथ ही के साथ में growth of Buddhism and Jainism इसके बारे में चैप्टर चार में पढ़ने वाले हो आप डिटेल में। तो ये टाइम पीरियड के बाद छः बीसीई के बाद से सिक्स सेंचुरी बीसीई के बाद से हमारे यहाँ पे बहुत मेजर डेवलपमेंट्स हुए। आयरन का यूज़ हुआ। मैं तो बार बार क्यों बोल रही हूँ कि तुम्हें रट्टा ना मारना पड़े, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, याद होगा। नंबर वन आयरन का यूजेज स्टार्ट हो गया, अर्ली स्टेट डेवलप हुई, कॉइन्स डेवलप हुए, साथ ही के साथ में सिटीज़ डेवलप हुई and there was growth of Buddhism and Jainism. अब जो बुद्धिज्म एंड जैना टेक्स्ट है उनके बारे, उनसे भी हमें बहुत नॉलेज मिली है। बहुत सारे बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं, बहुत सारे जैना टेक्स्ट हैं, बहुत सारे तमिल टेक्स्ट हैं, उनको पढ़ के हमें अपनी हिस्ट्री के बारे में बहुत पता चलता है, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हो बुद्धिस्ट एंड जैना टेक्स्ट में हमारे 16 महाजनपद के बारे में बताया गया है, ठीक है। महाजनपद मतलब आप मतलब कि जनपद मतलब होता है कि लोग हैं, राजा है, पूरा राज्य बना हुआ। महाजनपद मतलब वेरी पावरफुल, आप समझ लो बहुत ही पावरफुल, आप समझो कि स्टेट्स जो होती थी उन्हें महाजनपद हम कहते थे, ठीक है। तो कुछ महाजनपद जिनके बारे में बहुत सारी जगहों पे लिखा गया है वो कौन से है, वैसे तो 16 के 16 आपको याद करने हैं, ठीक है। एक बार ज़रूर, अभी आगे मैं आपको नाम बताऊंगी, बट फिर भी एक बार जब चैप्टर चाहे एंड हो जाए या बीच में तुम्हें अभी याद हो तो आपको वीडियो को स्टॉप करके मुझे 16 महाजनपद के नाम जो है कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करने हैं, ठीक है। आपके आज नहीं आगे तक भी काम आते हैं, ठीक है। तो आपको मुझे 16 महाजनपद के नाम जो है कमेंट सेक्शन में टाइप करके जल्दी से कमेंट करना, अभी थोड़ी देर बाद पता चल जाएंगे, याद है तो अभी कर दीजिए, सो that जो है एक बार लिख, और बिल्कुल सही स्पेलिंग के साथ, ठीक है। तो यहाँ आप देख लो जो मोस्ट फेमस जिसके बारे में बहुत ज़्यादा सब में लिखा होता था वो थे Vajji, Magadha, Kosala, Kuru, Panchal, Gandhara and Avanti occurred frequently. और भैया पता नहीं आपको पेपर के पैटर्न कैसे और एग्जाम में ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि कौन से ऐसे महाजनपद थे जिनके बारे में बहुत ज़्यादा बताया गया है, हमारी अर्ली टेक्स्ट में बहुत जगह बात हुई है, तो वो है वज्जी, मगध, कोशाला, कुरु, पांचाल, गंधार, अवंती बहुत ज़्यादा बात हुई है। टोटल में सोलह इनकी बात बहुत ज़्यादा हुई है, ठीक है। अब मोस्ट महाजनपद, ज़्यादातर जितने भी महाजनपद होते थे they were ruled by king, ठीक है। राजा है, प्रजा है, पूरा सिस्टम चल रहा है। ज़्यादातर महाजनपद were ruled by the king. Some were ganas and sanghas, कुछ गाना होते थे, कुछ संघ होते थे। कुछ महाजनपद को गाना रूल करते थे, कुछ महाजनपद को संघ रूल करते थे। अब अब ये गाना संघा क्या है? देखो गाना संघाज होती हैं ओलिगैरकीज। ओलिगैरकीज के बारे में हमने क्लास इलेवेंथ में भी पढ़ा था। ओली तो ओलिगैरिकी क्या होती है? Form of government which is ruled by a group of man, यानी कि एक राजा जी रूल नहीं करेंगे, ग्रुप ऑफ मैन होते हैं वो रूल करते हैं, तो ये होता है ओलिगैरिकी, ठीक है। मैं काइंड ऑफ डेमोक्रेसी कह रही हूँ, मतलब ऐसा नहीं है, तो आप इसको ऐसा याद कर लेना कि बहुत सारे लोग मिलके जो है राज्य को चलाते हैं, खाली एक रूलर नहीं है, ठीक है। उन्हें होती है ओलिगैरिकी, और गानास एंड संघास में ओलिगैरिक रूल होता था, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो महावीरा जी और बुद्धा जी बिलोंग टू गाना। अब यहाँ पे चार वन मार्कर क्वेश्चन है जो आपको एमसीक्यू के लिए और पता नहीं कहाँ कहाँ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको मार्क कर लीजिए, ठीक है। तो ज़्यादातर जो महाजनपद है उनको किंग रूल करते थे। ओलिगैरिकीज की डेफिनेशन एक वन मार्कर है। गानाज एंड संघा में ओलिगैरिक रूल चलता था, ये बहुत इंपॉर्टेंट वन मार्कर है। एंड महावीरा एंड बुद्धा जी जो थे दे बिलोंग टू गाना, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये तीन चार वन मार्कर हो गया। अब वज्जी एम्पायर, ठीक है, यहाँ पे एक बार मैं आपको मैप में दिखा देती हूँ। हमें एनसीईआरटी में मैप हमारी जो है हेल्प के लिए सारे गिवन है। यहाँ पे ढूंढते हैं हम वज्जी एम्पायर कहाँ गया हमारा वज्जी, तो यह आप देख सकते हो, ये रहा वज्जी। तो ये जो महाजनपद है ये था एक संघ, ठीक है, तो ये भी एक वन मार्कर है। ये जो महाजनपद था ये संघ था। अब इस संघ में क्या होता था, rajas probably control the resources such as land collectively, ठीक है। तो यहाँ पे राजा भी होते थे और साथ में कलेक्टिवली भी जो है लैंड को जो है, अ, सब मतलब आप समझो ग्रुप ऑफ मैन भी थे और राजा भी होते थे, एंड इस तरीके से यहाँ पे सिस्टम चलता था। वज्जी एक संघ था। वन मार्कर क्वेश्चन के लिए याद रखना भाई, एग्जाम में आ जाए कौन सा महाजनपद संघ था, तो वज्जी एक संघ था, ठीक है। चलो अब हम आगे चलते हैं और हम पढ़ेंगे मेन फीचर्स ऑफ महाजनपदा। अब ऐसा क्या है उनमें जो हम उन्हें कह रहे हैं महाजनपदा, क्यों कह रहे हैं हम उनको कि ये एक सिंपल शहर को एक शहर कह रहे हैं, किसी को हम स्टेट कह रहे हैं और इनको हम महाजनपद कह रहे हैं, तो इनमें क्या डिफरेंट था। तो मेन फीचर जो होता था महाजनपद का वो था each Mahajanapada had a capital city. हर एक महाजनपद की कैपिटल सिटी होती थी और वो फोर्टिफाइड होती थी, यानी कि किला बंद होती थी, ठीक है, ऊंची ऊंची दीवारों से, जैसे कि कोई रेड ना कर पाए, कोई हमले ना कर पाए, और वहाँ पे पूरे में वहाँ सिपाही बैठे होंगे, ऊंची ऊंची दीवारें से फोर्टिफिकेशन हो रखा होता था महाजनपद की कैपिटल सिटी का। इन मेकिंग फोर्टिफाइड सिटीज़, अब आप खुद सोचो उस ज़माने में, ठीक है, उस ज़माने में फोर्टिफाइड सिटीज़ बनाना, इतनी ऊंचे ऊंचे किले की दीवारें बनाने के लिए इन लोगों की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मोबाइल मोबाइल होते होंगे, लेबर्स, भाई सब कुछ सामान आ रहा है, फिर पूरा का पूरा वहाँ पे काम चल रहा है। ब्यूरोक्रेसी की ज़रूरत है। ब्यूरोक्रेसी मतलब जो लोग ऑफिसर्स, जो लोग ये सब काम करेंगे। ब्यूरोक्रेसी मतलब क्या हुआ, मैनेजमेंट। भाई हमारे को जो है अपनी पढ़ाई के लिए इतना मैनेजमेंट करना होता है, इतने बड़े बड़े राज्य बन रहे थे, तो खाली अकेले राजा जी तो सब कुछ नहीं संभाल रहे होंगे, बहुत सारे और लोग होंगे, मंत्री होंगे जो हर एक काम को संभालते होंगे, आर्किटेक्ट भी होंगे, बहुत सारे लोग होंगे, तो वो आ जाता है ब्यूरोक्रेसी के अंदर। तो भाई ऐसी राज्य नहीं बन जाता था।
राज्य अगर बन रहा है, मैं कह रही हूँ कैपिटल सिटी, उसकी इतनी बड़ी बड़ी दीवारें बन रही है, तो आप सोचो कि उसके लिए क्या क्या ज़रूरत है। उसके लिए ब्यूरोक्रेसी की रिक्वायरमेंट है, रिसोर्सेज की भी रिक्वायरमेंट है भाई, उसके लिए पैसा भी तो चाहिए होगा फोर्टिफिकेशन करवाने के लिए, रिसोर्सेज चाहिए होंगी कि भाई ईंट कहाँ से आएगा, पत्थर कहाँ से आएगा। साथ ही के साथ में आर्मी की भी ज़रूरत होती है, क्योंकि आर्मीज़ जो है फिर वो प्रोटेक्शन वही तो करेंगी, सिटीज़ हैं और बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो भाई यही फीचर थे महाजनपद के। महाजनपद बहुत स्ट्रॉन्ग होते थे, बहुत ज़्यादा रिच होते थे, इनके पास अपनी आर्मीज़ होती थी, इनके पास अपनी ब्यूरोक्रेसी होती थी और इनके पास रिसोर्सेज भी बहुत ज़्यादा होती थी। जैसे आयरन इनके पास होगा, इनके पास बहुत पैसा भी होगा, भंडारे भरे होंगे इनके, बहुत ज़्यादा पैसे वाले होंगे ये एम्पायर्स। तो ये आप समझो, ये था मेन फीचर्स ऑफ महाजनपदा। कुछ सिंपल सिंपल राज्य भी थे, बट ये एक्सट्रीमली पावरफुल थे, इसलिए हम इनको कहते हैं महाजनपदा। और एक मेन फीचर क्या था भाई, इनकी कैपिटल सिटी में फोर्टिफिकेशन होती थी, ठीक है। अब आते हैं हम अपने चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, ये है धर्म सूत्रास, ठीक है। तो धर्म सूत्रास क्या थे? ये हमारे संस्कृत टेक्स्ट हैं, संस्कृत लिखी, संस्कृत में लिखे हुए टेक्स्ट हैं और इनको कंपोज करा था ब्राह्मण्स ने। कब से कंपोज करा था? सिक्स सेंचुरी बीसी से ब्राह्मण्स ने धर्म सूत्रास लिखने शुरू कर दिए थे। अब ये धर्म सूत्रास में क्या था? धर्म सूत्रास में नॉर्म्स, नॉर्म्स मतलब होते हैं एक टाइप के रूल, ठीक है, एक टाइप के रूल जिन्हें फॉलो करना चाहिए। तो धर्म सूत्रास ब्राह्मण्स लिखने शुरू करते हैं फॉर ऑल द कैटेगरीज, ठीक है, जितनी भी सोशल कैटेगरीज है। अभी आगे वाले चैप्टर में आप सोशल कैटेगरीज के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ोगे, ब्राह्मण क्षत्रिय, पूरी सोशल कैटेगरीज पता है तो मुझे बताना कमेंट सेक्शन में, नेक्स्ट चैप्टर में डिटेल में पढ़ाऊंगी। तो ब्राह्मण्स ने जो है धर्म सूत्रास लिखे for all the categories. Rules मतलब नहीं कहेंगे हम यहाँ पे, नॉर्म्स कहते हैं, ठीक है। तो रूल्स मत लिखना, नॉर्म्स वर्ड यूज़ करा जाता है। अब हर सोशल कैटेगरी के लिए ये लिखे गए थे कि उनको ज़रूर फॉलो करने चाहिए, ठीक है। अब जैसे क्षत्रिय के लिए, जैसे राजा जो होते हैं उनके लिए भी काफ़ी सारे बातें धर्म सूत्रास में लिखी गई थी, तो वो हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं। तो इस चैप्टर में मेजरली हमें बताया गया है जो क्षत्रिय को, यानी कि जो राजाओं को धर्म सूत्रास के अकॉर्डिंग फॉलो करने के लिए बताया गया था, ठीक है। सबसे पहले rulers were advise to collect tax. Dharma Sutras में गिवन था कि रूलर्स को टैक्स जो है वो अपनी जितनी भी जनता है वो उनसे टैक्स लेंगे, ठीक है। And tribute from the cultivators, cultivator यानी कि जो farmers हैं उनके प्रोड्यूस का कुछ एज अ ट्रिब्यूट वो लेंगे, ठीक है। ट्रेडर्स एंड आर्टिसन से भी, ट्रेडर एंड आर्टिसन से भी जो है टैक्स ट्रिब्यूट कलेक्ट करा जाएगा। ये ऑफिशियल था और ये धर्म सूत्रास के अकॉर्डिंग मान्य था, ठीक है। तो ये जो है क्षत्रिय को जो राजा होते थे उनको कलेक्ट करना है, ठीक है। वो कलेक्ट क्यों होता है आपको पता है कि जिस तरीके से जो है उसको फिर आगे प्रजा के भलाई के लिए यूज़ करा जाएगा, ठीक है। Raids on neighbouring states were recognise as legitimate, raid करना अलाउड था, ठीक है, इट वॉज लेजिटिमेट।
तो भाई
अब आप खुद सोच लो, जब एक नेबरिंग स्टेट दूसरी नेबरिंग स्टेट के ऊपर आगे रेड कर सकती है तो एक हर एक स्टेट को अपना अपना बचाव खुद करना होगा कि भाई सामने वाला आके मेरे पे हमला ना कर दे, और अगर हमला करे तो उसके पास आर्मी होनी चाहिए प्रॉपर उससे लड़ने के लिए। तो आर्मी होना हर किंगडम के लिए, हर राज्य के लिए, चाहे महाजनपद हो या नहीं हो, सभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो ग्रेजुअली जितनी भी स्टेट्स थी उन्होंने आर्मीज़ जो है अपनी बनानी शुरू करी, उन्होंने ब्यूरोक्रेसी मेंटेन करी। ब्यूरोक्रेसी मतलब अभी बताया ना, उन्होंने ब्यूरोक्रेसी मेंटेन करनी शुरू करी। अब कुछ ऐसे भी राज्य थे जिन्होंने जो है आर्मी उन पर अपनी प्रॉपर नहीं होती थी, जो उनके पीजेंट्री होता था, जो फार्मर है वही जो है एज अ आर्मी की सर्विसेज प्रोवाइड उनको करते थे। तो बड़े बड़े राज्यों में तो ऑब्वियसली प्रॉपर आर्मी थी, बट जो किंगडम्स होते होंगे जो इतने पावरफुल नहीं थे, कहीं जो है अपनी जो मिलिट्री कहाँ से उनको मिलती थी वो उनके पीजेंट्री से मिलती थी, ठीक है। तो ये धर्म सूत्रास बहुत इंपॉर्टेंट है, वन मार्कर एग्जाम में आ सकता है। धर्म सूत्रास क्या है और नॉर्म्स जो क्षत्रिय को फॉलो करने के लिए लिखे गए हैं वो दो नॉर्म्स आपको पक्के से याद रखने हैं, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया कि महाजनपदास बहुत ज़्यादा पावरफुल होते थे, इनकी अपनी आर्मी भी होती थी, ब्यूरोक्रेसी भी होती थी एंड they had resources, बहुत रिसोर्सेज भी होती थी। तो अब हम जानेंगे ऐसे ही अपने 16 महाजनपद के बारे में, ठीक है।
हमारा टॉपिक
Number two, first among the 16 Magadha, ठीक है। तो यानी कि अब हम पढ़ने वाले अपने सबसे पावरफुल महाजनपद के बारे में जिसका नाम है मगध, ठीक है। तो fourth century six century BCE से फोर्थ सेंचुरी तक मगध सबसे पावरफुल एम्पायर रहा। एक बार फिर से मैं तुम्हें टाइमलाइन के बारे में बताना चाहती हूँ, पहले भी बता चुकी हूँ, एक बार दोबारा देख लेते हैं। अब ये मतलब क्या हुआ, सिक्स्थ सेंचुरी BCE, फिर आया ये फिफ्थ सेंचुरी BCE, फिर आया ये फोर्थ सेंचुरी BCE। याद आ गया ना BCE की लाइन कैसे चलती है, मतलब ये टाइम सबसे पुराना हुआ, ये उसके बाद, ये उसके बाद, BCE में नंबर लाइन आपकी ऐसी चलेगी, समझ गए। तो सिक्स सेंचुरी BCE से फोर्थ सेंचुरी BCE तक मगध हमारे पूरे कौन मतलब इंडियन इंडिया का सबसे पावरफुल महाजनपद था, ठीक है। अब जो है, अब बताओ भैया why Magadha became so powerful. सीधा एग्जाम में ना छः मार्क का क्वेश्चन आएगा और छः के छः नंबर हो जाएंगे तुम्हारे पक्के। बस ये चैप्टर अगर तुमने मेरे से पढ़ रहे हो तो बोर तो बिल्कुल भी नहीं होगे, साथ ही के साथ में रट्टाफिकेशन आपको बिल्कुल नहीं करनी पड़ेगी। ये छः के छः पॉइंट्स आपको ऐसे ही लिख देने हैं, समझा दूंगी मैं आपको, आपको लर्न भी आसानी से हो जाएंगे एंड आपको पूरे नंबर मिलेंगे। अब भाई क्यों मगध इतना पावरफुल हुआ था? सबसे पहले मगध कहाँ है? बिहार मगध है, ठीक है। लोकेशन एग्रीकल्चर के लिए बेस्ट लोकेशन, गंगा ब्रह्मपुत्रा जितनी भी हमारी ये रिवर्स आ रही हैं, तो ये जितना भी हमारा एरिया है, ये नदन प्लेन्स जो होते हैं इनको हम एलुवियल प्लेन बोलते हैं। यहाँ की जो मिट्टी है वो सबसे ज़्यादा फर्टाइल मिट्टी होती है। तो ये जितना भी हमारा रिवर वाला ये जो जितने एरियाज़ हैं हमारे यहाँ बहुत फर्टाइल मिट्टी होती है, तो एग्रीकल्चर बहुत अच्छा होता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है आयरन मिल, आपने छोटा नागपुर प्लेटू के बारे में तो पता ही है आपको, वहाँ कितने सारे मिनरल्स मिलते हैं। तो अब मगध अगर मैं कह रही हूँ तो बस आप आज के समय वाला बिहार की जो बाउंड्रीज है उसको मत इमेजिन करो, बहुत वास्ट एम्पायर था। इनफैक्ट अभी आप जानोगे दैट मगध जो था अशोका के टाइम पे, when Ashoka was a ruler, तो कलिंगा यानी कि उड़ीसा तक जो है वहाँ तक एम्पायर जो है फैल चुका था, इतना फैला हुआ था एम्पायर। तो झारखंड में जो आयरन माइंस है वो भी उस समय पे मगध में ही थी। तो मगध के पास आयरन की अपनी प्रॉपर रिसोर्सेज थी। मैंने क्या कहा कि महाजनपद वो है जिन पे रिसोर्सेज है, भाई उनके पास आयरन है अपना इतना सारा, साथ ही तो इसलिए ये जो है मगध जो है क्या था, महाजनपद था। तो पहला भैया एग्रीकल्चर बढ़िया, दूसरा क्या चाहिए, आर्मी के लिए टूल्स बनाने हैं, वेपन्स बनाने हैं, तो उसके लिए आयरन इनके पास बहुत अच्छा था। नेक्स्ट जो मगध के जंगल थे वहाँ पे एलिफेंट हुआ करते थे, और ये एलिफेंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते थे आर्मी के। आपने कभी कोई पुराने ज़माने की मूवी देखी, मतलब पुराने ज़माने की मूवी मतलब मूवी तो अभी रिलीज़ हो रही है बट उसमें पुराने ज़माने दिखाया जा रहा है, जैसे कि काफ़ी सारी हमारे यहाँ पे मूवीज़ आजकल बनी हैं, उसमें कई बार जब फाइट का सीन दिखाते हैं, युद्ध दिखाते हैं, तो उसमें एलिफेंट दिखाए हैं, ठीक है, कि वो राजा जी तो एलिफेंट पे ही बैठे होते हैं, और कई बार बहुत सारे पीछे लोग एलिफेंट पे होते हैं, फिर और आगे वो नीचे घोड़ों की सेना होती है, और फिर आगे फिर वो फुट सोल्जर्स होते हैं, पूरा का पूरा सिस्टम में। तो एलिफेंट तो बड़े बड़े एम्पायर्स के पास होते थे, और मगध के तो फॉरेस्ट के अंदर बहुत सारे एलिफेंट्स हुआ करते थे, तो आप समझ सकते हो कि ये इनकी और एक प्लस पॉइंट था। Next Ganga and its tributaries, तो गंगा रिवर और जितनी भी ट्रिब्यूटरीज निकल रही है वो जो है चीप एंड कन्वीनियंट कम्युनिकेशन और जो ट्रेड रूट के लिए रास्ता बना दी थी। अब देखो आज के ज़माने में ये ट्रेड नहीं होता है कि भाई हम अमेरिका सामान जो है, गुड्स जो है, सर्विसेज जो है हम वो कर रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं, एक्सपोर्ट करवा रहे हैं, भैया शिपों में भर भर के जो है ट्रेड हो रहा है। नहीं, हड़प्पा वालों के ज़माने में भी था और इस ज़माने में भी होता था। तो जिस भी राज्य के पास में रिवर जा रही है, समुद्र जा रहा है, तो उनको ये बहुत बेनिफिट होता था। इवन गंगा रिवर जो है इसकी ट्रिब्यूटरी कम्युनिकेशन के लिए भी, यानी कि रिवर है तो भैया दूसरे वाले अपने दूसरे तीसरे शहर तक, गांव तक भी अगर जाना है तो ट्रिब्यूटरीज के थ्रू, या दूसरे राज्य तक जाना है तो ट्रिब्यूटरीज के थ्रू बहुत अच्छा रास्ता मिल जाता था, ठीक है। नेक्स्ट जो है Buddha and Jaina writers says Magadh powerful इसलिए भी था because of the extremely ruthless ambitious kings. आपने कई बार हमारे यहाँ ना सीरियल्स बहुत सारे बने हैं मगध एम्पायर के ऊपर, ठीक है, आपने सुना होगा उनमें अशोका सीरियल आया था, उसमें हमें कुछ कुछ नॉलेज तो हमें वहाँ से भी मिल जाती है, ठीक है, हाँ जैसे हम सुन लेते हैं। तो आपने सुना होगा तीन राजाओं के बारे में, बिंबिसारा, अजातशत्रु एंड महापद्मनंदा। ये आपने देखा, अगर किसी ने देखा हो तो बताना कोई सीरियल, उनमें इनके बारे में ज़रूर दिखाया गया था। ये जो राजा थे ये फेमस थे अपने बहुत ओवर एम्बिशियस होने के लिए, यानी कि ये मतलब बहुत पावरफुल थे और साथ ही के साथ में ये रूथलेस भी थे, ठीक है। तो ये राजाओं की जो पॉलिसी होती थी कि मतलब बस हाँ मतलब रूथलेस टाइप के राजा थे, काफ़ी रूथलेस टाइप के राजा थे, ठीक है, कि बस पावर चाहिए, ठीक है।
राजा थे ये ये।
तो ये जो राजा थे इनकी पॉलिसीज़ भी इसी टाइप की होती थी, इनके मंत्रीगण भी इसी टाइप का होता था। तो बुद्धिस्ट एंड जो जैना टेक्स्ट है उसमें बताया गया है कि मगध जो इतना पावरफुल बना उसके पीछे ये तीन राजाओं जो है उन्होंने भी इसके, आप समझ लो कि ये उसके पीछे थे, क्योंकि इन्होंने इतना आगे एम्पायर को पहुंचाया, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये रीजंस है, ये छः नंबर का क्वेश्चन है, वाई मगध बिकेम पावरफुल। तो ये बातें लिख देना भाई। अब मैं बताऊँ क्या है, एग्रीकल्चर बढ़िया था, ठीक है, साथ ही के साथ में रिवर की ट्रिब्यूटरी मिल रही थी, आयरन मिल रहा था, एलिफेंट मिल रहे थे फॉरेस्ट में से, और ये वाले राजा और इनकी पॉलिसी, सिंपल, यही तो था पूरा का पूरा। अब बात करते हैं एक महाजनपद, महाजनपद तभी बनता है जब उसके पास होती है अपनी कैपिटल सिटी जिसके चारों तरफ हो रखा होता है फोर्टिफिकेशन, याद है ना।
तो हाँ, अब हम पढ़ते हैं कि जो मगध है उसकी कैपिटल सिटी कौन सी थी। तो इसकी कैपिटल सिटी पहले हुआ करती थी राजगह, जो आज के ज़माने का राजगीर है। अब ये आप देख सकते हो ये कब थी, ये सिक्स सेंचुरी बीसीई में थी। सिक्स सेंचुरी बीसीई में मगध की कैपिटल सिटी थी राजगह या राजगीर आप कह सकते हो इसको। और ये फोर्टिफाइड सेटलमेंट थी, यानी कि फोर्टिफिकेशन हो रखा था। And it was located among hills, hills के में ये लोकेटेड थी। बट फोर्थ सेंचुरी बीसीई में आके जो कैपिटल थी उसको शिफ्ट कर दिया जाता है पाटलिपुत्र में, यानी कि पटना में जो है प्रेजेंट जो पटना है वहाँ पे कैपिटल सिटी को शिफ्ट कर दिया जाता है। तो सिक्स सेंचुरी बीसीई पहले है, पहले की कैपिटल थी राजगह, एंड जो बाद की कैपिटल बनती है फोर्थ सेंचुरी बीसी में वो है पाटलिपुत्र। और पाटलिपुत्र कैपिटल बनने के बाद, पटना के कैपिटल बनने के बाद आप देख सकते हो कि गंगा रिवर की ट्रिब्यूटरीज के थ्रू और ज़्यादा एक्सपेंशन जो है किया गया, ठीक है। तो growth of Magadh empire reach highest, ठीक है। अब एनसीईआरटी में वर्ड ऐसा लिखा होता है कि आपको समझ में नहीं आएगा, कल्मिनेटेड लिखा है वहाँ पे, आप सोचोगे मतलब क्या है इसका, मैं यहाँ बता रही हूँ आपको, मतलब कि ग्रोथ जो हाईएस्ट सबसे ज़्यादा जो एक्सपैंड हुआ मगध एम्पायर हुआ था वो था मौर्यन डायनेस्टी के टाइम पे, यानी कि जब मौर्यंस रूल कर रहे थे, ठीक है। अब मौर्यन डायनेस्टी स्टार्ट कब से हुई थी, तो चंद्रगुप्त मौर्य से स्टार्ट हुई थी ये। व्हेन चंद्रगुप्त मौर्य ने इस एम्पायर को फाउंड करा था, कब करा था, अप्रॉक्सीमेटली 321 बीसीई में जो है मौर्यन एम्पायर स्टार्ट हो गया था। अब मौर्यन एम्पायर सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य जी है, ठीक है। मुझे बताओ तीनों मौर्यन रूलर्स के बारे में, ठीक है, तो कमेंट सेक्शन में बताना नाम आप उनके, ठीक है। तो ये जो हमारे चंद्रगुप्त मौर्य थे, इनके ज़माने में जब ये रूलर थे तो नॉर्थ वेस्ट एज अफगानिस्तान और बलूचिस्तान तक जो है मगध एम्पायर फैला हुआ था। और ये मैं आपको अभी पहले ही बता चुकी हूँ कि अशोका के टाइम पे जो मौर्यन एम्पायर था या आपको मगध जो था उसमें सबसे ज़्यादा एक्सपेंशन अशोका के टाइम पे हुआ था, जब अशोका ने कॉन्कर कर लिया था कलिंगा को भी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो अब हम देखते हैं और बातें हमारे मौर्यन एम्पायर के बारे में। स्टार्ट होता है अब हमारा topic three and early empire. मैंने आपको कितनी सारी बातें बता दी कि भाई मगध के पहली कैपिटल ये थी, बाद वाली कैपिटल ये हुई, मौर्यंस के टाइम पे कैसा रूल था, और ये सब बातें अब हमें पता कैसे चली, अब हमें ये यहाँ बताया गया है। फाइंडिंग अबाउट द मौर्यंस, यानी कि जो मौर्यन एम्पायर है उसके बारे में मैंने आपको जो बताई है बातें वो हम लोगों को कैसे पता चली, तो उसकी अलग-अलग सोर्सेज हैं हमारे पास। तो लेट्स स्टडी, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, ऐसा आ जाएगा, बताओ सोर्सेज मौर्यन एम्पायर की। तो मौर्यन एम्पायर के सोर्सेज के लिए हमारे पास बहुत सारे स्कल्पचर्स हैं, अशोका के बहुत सारे पिलर्स हैं। अगर आपने कोई अशोका का पिलर देखा हो तो मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। तो अभी ये जो हमारा चैप्टर है आप ऐसे मत पढ़ा करो, आपने हिस्ट्री के साथ ना कनेक्ट करा करो। तो अभी मैं आपको इतनी सारी बातें कमेंट करने को कह रही हूँ सो that आपको चैप्टर बिल्कुल भी बोरिंग भी ना लगे और आपको याद तभी रहेगा, ठीक है। तो स्कल्पचर बहुत सारे, कोई महल समझ लो आप, या कोई आप मॉन्यूमेंट समझ लो, कोई भी पर्टिकुलर स्कल्पचर्स हमारे को बहुत सारे मिले हैं इस दौरान के मौर्यन एम्पायर के, ठीक है। कंटेम्प्ररी के वर्क्स, अब कंटेम्प्ररी कौन होते हैं, इलेवेंथ का अगर आपको याद होगा तो पता ही होगा। कंटेम्प्ररी मतलब जो उस ज़माने के लोग जो बातों को रिकॉर्ड करा करते थे, लिखा करा करते थे। जैसे इस ज़माने में अगर मैं आज के समय के बारे में लिखना शुरू कर दूँ तो मैं आगे चल के कोई जाके कोई ये अकाउंट पढ़ रहा होगा तो मैं कंटेम्प्रेरी आज के ज़माने की हूँ। तो उस ज़माने के कंटेम्प्रेरी वर्क्स उसमें से एक बहुत हमारे लिए इंपॉर्टेंट था मेगास्थनीज के अकाउंट। अब ये मेगास्थनीज कौन है? मेगास्थनीज से ग्रीक एम्बेसडर से, यानी कि कोई ग्रीक से आए थे अंकल हमारे यहाँ पे, उन्होंने यहाँ पे मौर्यन एम्पायर के बारे में बहुत कुछ लिखा था उनकी एक बुक के अंदर, ठीक है। और उस बुक में जो है, जो भी उनका वो जो अकाउंट था, उससे हमें मौर्यन एम्पायर के बारे में बहुत कुछ पता चला। वो प्रॉपर पूरा अकाउंट नहीं है, बट जितना अकाउंट है उससे हमें फ्रैगमेंट्स में सर्वाइव्ड है वो, मतलब ऐसा पूरा फुल अकाउंट नहीं है, फ्रैगमेंट्स में है, बट जितना भी है उससे हमें बहुत कुछ मौर्यन एम्पायर के बारे में जानने को मिला। ये वन मार्कर में आता है, बताओ कि सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स क्या है मौर्यन एम्पायर के बारे में जानने की। दूसरा जो है कौटिल्य जी का अर्थशास्त्र। कौटिल्य या चाणक्य आप कुछ भी कह सकते हो, अर्थशास्त्र से भी हमारे को बहुत कुछ जानने को मिलता है मगध एम्पायर के बारे में या मौर्यन, बेसिकली यहाँ मौर्यन की बात कर रहे हैं। और बहुत सारे बुद्धिस्ट, जैना और पौराणिक लिटरेचर के अंदर भी मौर्यन एम्पायर के बारे में लिखा गया है। संस्कृत लिटरेचर के वर्क्स के अंदर भी मौर्यन एम्पायर के बारे में लिखा गया है। इसमें कुछ लर्निंग का नहीं था, सीधा क्वेश्चन आएगा, बताओ सोर्सेज मौर्यन एम्पायर के बारे में जानने की। One two three four five sources हैं, इनको आपसे यहाँ समझ जाओ, ये सोर्सेज आप लिख दोगे आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिसोर्स थी हमारे को मौर्यन एम्पायर के बारे में जानने के लिए, वो थी इंस्क्रिप्शंस। आई होप अब आपको इंस्क्रिप्शंस का मतलब पता है। इंस्क्रिप्शन मतलब सॉलिड सरफेस के ऊपर अगर कोई बात लिखी गई है, चाहे वो कोई पिलर हो, चाहे वो कोई टैबलेट हो, चाहे वो कोई बिल्डिंग हो और उसके ऊपर लिखा गया है, उसको आप इंस्क्रिप्शंस कह सकते हो, ठीक है। तो इंस्क्रिप्शंस हमारे को बहुत सारी मिली हैं और अशोका के रूल की तो बहुत सारी इंस्क्रिप्शन है, जैसे रॉक्स के ऊपर, ठीक है, पत्थर है उसके ऊपर बात लिखी गई है, पिलर्स के ऊपर जो है ये मोस्ट वैल्यूएबल रिसोर्स है। अगेन वन मार्कर बताओ मौर्यन डायनेस्टी के कौन सी मोस्ट वैल्यूएबल सोर्स है, तो अशोका के जो पिलर्स हैं वो मोस्ट वैल्यूएबल रिसोर्स है उनके बारे में जानने के लिए। अब देखो अशोका हमारे को पता चला है वो फर्स्ट रूलर ऐसे थे जो अपने मैसेजेस, जो उन्हें अपनी जनता को, जो उन्हें अपनी प्रजा को बताने हैं, उन्होंने उसको इंस्क्रिप्शंस के थ्रू बताना शुरू करा कि उन्होंने किसी रॉक पे लिखवा दिया, किसी पिलर पे लिखवा दिया, जिससे लोग उसे देखे, पढ़े और समझ ले। तो नेचुरल रॉक्स और पॉलिश पिलर के ऊपर अशोका जी ने अपने मैसेज बताने शुरू करे। अब अशोका जी क्या मैसेज बताया करते थे ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अशोका जी धम्मा के बारे में जो है पूरे की पूरी अपनी प्रजा को और लोगों को बताया करते थे। तो जैसे कि आपको पता होगा दैट अशोका जी बाद में जो है बुद्धिस्ट, बुद्धिज़्म को फॉलो वो करने लग गए थे। तो धम्मा के बारे में, धम्मा का मैसेज जो है वो सबको बताते थे। अब ये धम्मा क्या होता है, ये बहुत ही ब्यूटीफुल बातें, ब्यूटीफुल मैसेज है जो पूरी दुनिया में अशोका फैलाना चाहते थे। क्या है मैसेज ये? धम्मा जो है बहुत सिंपल से इसके मैसेजेस होते थे। First, respect towards elder, generosity towards Brahmans and those who renowned the world. ये सॉरी यहाँ पे थोड़ा एरर हो गया स्पेलिंग का, यानी कि रिस्पेक्ट करना एल्डर्स की, ब्राह्मण्स की और सेंट्स की और आप समझ लो मॉन्क्स की, जिन्होंने वर्ल्ड को रिनाउंस कर दिया है, और बड़े लोगों की, बूढ़े लोगों की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करना। पहला मैसेज ये होता था धम्मा का। जो अशोका के पिलर्स होते थे उस पर पूरा धम्मा जो है इंस्क्राइब होता था कि जो लोग जाएँ वो पढ़ें और वो इस चीज़ों को समझें।
Next, treating slaves and servants kindly, ये बहुत इंपॉर्टेंट, उस ज़माने में स्लेव्स सिस्टम बहुत होता था, तो सर्वेंट्स को और स्लेव्स को काइंडली ट्रीट करना। नेक्स्ट था respect for religion and tradition other than one's own. देखो कितनी सुंदर बात है कि अपने रिलीजन की और जो है दूसरे रिलीजन की भी और ट्रेडिशंस की भी रिस्पेक्ट करना, यानी ऐसा नहीं कि आप दूसरे रिलीजन एंड ट्रेडिशंस को डिसरिस्पेक्ट करो। ये था धम्मा के तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट मैसेजेस जो अशोका जी प्रोपगेट करना चाहते थे एंटायर कॉन्टिनेंट में हमारे। और वो कैसे करते थे, वो पिलर्स बनवाते थे। आपको बुक में मैप दे रखा है दैट हमें पूरे इंडिया में से पता नहीं कितने अशोकन पिलर्स मिले हैं, ठीक है। तो उन पिलर्स के ऊपर ये मैसेज गिवन होता था, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हो, ये कुछ हमें पता चला है अशोका या आपको अशोका के पिलर से मौर्यन एम्पायर के बारे में। अब आते हैं टॉपिक 3.2 पे, एडमिनिस्ट्रेटिंग द एम्पायर. अब यहाँ पे हम बात करने वाले हैं, मैंने आपको कहा कि ये एम्पायर बहुत ज़्यादा फैला हुआ था, या उड़ीसा तक और वहाँ अफगानिस्तान तक, इतनी सारी जगहों में ये एम्पायर फैला हुआ था। तो भाई इतना बड़ा राज्य कैसे संभलता था? जैसे आज के समय पे हमारे पास सेंट्रल गवर्नमेंट है, ठीक है, we have our prime minister ji, ठीक है, फिर हमारी अपनी जो स्टेट होती है वहाँ पे हमारे पे चीफ मिनिस्टर जी होते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देखो लोकल लेवल पे भी पंचायत भी है, म्यूनसिपैलिटी भी है, इतना सब कुछ है हमारे पास अपनी कंट्री का एडमिनिस्ट्रेशन देखने के लिए। क्या लिखा है, एडमिनिस्ट्रेटिंग द एम्पायर तो लिखा है। तो उस ज़माने में भी तो इतने बड़े बड़े एम्पायर्स का एडमिनिस्ट्रेशन किया। राजा जी तो रह रहे हैं अपने कैपिटल सिटी के अंदर, तो पूरे एरिया में कैसे का पूरा का पूरा जो है एडमिनिस्ट्रेशन होता था वो देखते हैं। तो देखो there were five major political centres. अब पूरा बढ़िया तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन कर रखा था, पाँच मेजर पॉलिटिकल सेंटर्स बना रखे थे। पॉलिटिकल सेंटर मतलब पाँच बड़े बड़े ऐसे शहर बना रखे थे, घोषित कर रखे थे, जहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क हुआ करते थे, वहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छे से कंट्रोल रहता होगा।
फाइव मेजर कौन कौन?
कौन पॉलिटिकल सेंटर, पॉलिटिकल सेंटर मतलब आप समझो कि यहाँ पे बहुत अच्छा सा रूल होता था, ठीक है। तो फिर इस आसपास के पूरे एरिया का भी निगरानी अच्छे से हो जाती थी, ठीक है। तो पाटलिपुत्र तो था ही पॉलिटिकल सेंटर, उसके बाद तक्षशिला, उज्जैनी, तोशाली, स्वर्ण नगरी, ठीक है। अगर अभी अगर आप मैप पे देखोगे कि ये कहाँ कहाँ पे लोकेटेड, तो मतलब आप समझ लो कि एंटायर इंडिया में अलग अलग जगहों पे लोकेटेड थे, अलग अलग डायरेक्शंस में। तो ये मेजर पॉलिटिकल सेंटर होते थे। इससे आसपास के एरिया में निगरानी रखना, कंट्रोल करना और ज़्यादा आसान हो जाता था। तो तक्षशिला कहाँ है, ये इस मैप पे आपको दिख जाएगा। तक्षशिला कहाँ पर हैगा, मैं इसको जूम करके आपको दिखाती हूँ। ये मैप देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप स्टडी करोगे इसको तो आपको समझ में आएगा। ये देखो आप, ये बता रखा है अशोका की इंस्क्रिप्शंस। अशोका ने जो अपना धम्मा जो है उसको पूरा प्रोपगेट करने के लिए पूरे के पूरे इंडिया में इंस्क्रिप्शंस करवाए थे। जैसे कि जो ये ट्रायंगल रेड कलर्स की से मार्क्ड है वो मेजर रॉक एडिट है, यानी कि पत्थर के ऊपर कुछ एडिटिंग लिखा हुआ है। माइनर रॉक एडिट यानी कि छोटे पत्थरों के ऊपर लिखा हुआ है। और जो है पिलर इंस्क्रिप्शन, जैसे दिल्ली में है पिलर, समझ गए आप। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे ये रहा तक्षशिला, यहाँ पे है, ये तो पिलर के लिए मैं आपको देख, नहीं दिखा रही हूँ, यहाँ मैं आपको दिखा रही हूँ, ये है तक्षशिला। तो यहाँ पे अगर मैंने कहा ये प्रोविंशियल सेंटर है तो आप समझो यहाँ के आसपास के पूरे एरिया पे जो है एम्पायर अच्छे से अपना रूल कर सकता है। तो ये जितने भी ब्लू से मार्क्ड है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, तो ये कौन कौन सी एरियाज है, ये वो है जहाँ पे अशोका के पिलर इंस्क्रिप्शंस थे, ठीक है। तो बस यही मुझे आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट बताना था। तो मैप भी हमने देख लिया। तो तक्षशिला और उज्जैनी तो ट्रेड रूट पे सिचुएटेड थे, यानी कि बहुत केयरफुली ये लोग अपने प्रोविंशियल सेंटर्स को चूज़ करते थे, तो मेजर ट्रेड रूट पे ये सिचुएटेड थे। चलो अब आगे पढ़ते हैं हम अच्छे से। तो मैसेजेस जो मैंने आपको यहाँ दिखा दिए कि अशोका के इंस्क्रिप्शंस थे, तो सेम मैसेजेस जो है हर पिलर है, रॉक है, सब पे सेम मैसेज होता था। ज़्यादातर धम्मा को प्रोपोगेट करने का ही मैसेज रहता था पूरे की पूरे कंट्री के अंदर, तो यूनिफॉर्मिटी को फॉलो करा जाता था। नॉर्थ वेस्ट से लेके, नॉर्थ वेस्ट जो पाकिस्तान में वाला एरिया जो है, आप समझ लो नॉर्थ वेस्ट वाला जो ये एरिया है, यहाँ से लेकर उड़ीसा तक, साउथ तक जितने भी पिलर्स थे वहाँ पे सब जगहों पे सेम बात लिखी जाती थी। अब यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन करा हाउ एडमिनिस्ट्रेशन वाज डन। मैं ये क्वेश्चन का आपको आंसर पहले ही कर चुकी हूँ कि इन्होंने क्या करा था, इन्होंने अपने पांच मेजर पॉलिटिकल सेंटर्स बना रखे थे हर एक कोने में, तो उस पॉलिटिकल सेंटर से एम्पायर का एडमिनिस्ट्रेशन हो जाता था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ हिस्टोरियंस तो बड़ा, वो बड़े हैरान हो गए कि भैया इतना बड़े एम्पायर की देख रेख कैसे करते होंगे कि नॉर्थ से लेके उड़ीसा तक है ये तो प्रॉपर। तो उसके लिए जब एम्पायर को स्टडी अच्छे से करा गया तो पता चला कि कैपिटल तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी ही, पाटलिपुत्र वाज वेरी स्ट्रॉन्ग, तो आसपास का एरिया तो उसी से कवर हो जाता। उसके अलावा जो ये पांच प्रोविंशियल सेंटर थे इनको बहुत केयरफुली चूज़ करा गया था। तक्षशिला और उज्जैनी ट्रेड रूट पे सिचुएटेड थे एंड स्वर्णनगरी गोल्ड माइंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। वही कर्नाटका समझ जाओ आप, के जी एफ वाली गोल्ड माइंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता था इस एरिया पे पूरा का पूरा कंट्रोल के लिए। और यहाँ से गोल्ड भी आता था, इतनी वैल्यूएबल रिसोर्स। देखो देखो इसके बारे में हम कितनी बार पढ़ चुके हैं। हड़प्पा के टाइम पे भी हमने पढ़ा था कि भैया गोल्ड कहाँ से आ रहा है, साउथ से आ रहा है। अब यहाँ पे भी गोल्ड कहाँ से आता था, स्वर्ण नगरी से, गोल्डन माउंटेन। स्वर्ण नगरी मतलब क्या है, गोल्डन माउंटेन्स, तो यहीं से आता था सारा का सारा गोल्ड। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब सिर्फ यही नहीं है कि भाई ये जो इन्होंने सेट कर दिए हैं प्रोविंशियल सेंटर्स, इन्हीं से सारा एडमिनिस्ट्रेशन हो जाएगा, नहीं। इसके अलावा आर्मी जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती थी। अगर एक प्रोविंशियल जैसे स्वर्ण नगरी से अगर पाटलिपुत्र तक कोई बात पहुंचानी है, कोई मैसेज पहुंचाना है, तो वो कैसे होगा, तो उसके लिए प्रॉपर आर्मी हुआ करती थी जो इस सब चीज़ों की देख रेख करती थी। अब ये जो मेगास्थेनिस है वो ग्रीक एम्बेसडर जिसकी बुक पढ़ के हमने काफ़ी कुछ पता लगाया है, वो मेगास्थेनिस अंकल ने बताया था कि यहाँ पे बहुत सारी ना मिलिट्री थी और बहुत सारी कमेटीज़ बना रखी थी। तो कमेटीज़ के बारे में हम पढ़ते हैं, ये रोल एग्जाम में आ सकता है, आपको लिखने को एम सी क्यू में आ सकता है ये कि भाई सब कमेटी बना रखी थी अलग अलग चीज़ के लिए। अब देखो इतना ज़्यादा ना ये था कि यूनिफॉर्मिटी भी थी और साथ ही के साथ हर काम को डिवाइड कर रखा था। एक सब कमेटी थी जो नेवी का ध्यान रखती थी, एक ट्रांसपोर्ट फॉर नेवी, एक फुट सोल्जर्स हो रखे थे, एक हॉर्सेज होते थे, एक चैरियट्स थे, एक एलिफेंट्स थे। तो ये छः का सब कमेटी बन रखी थी, सो that जो कुछ नेवी का ध्यान रखेंगे, कुछ ट्रांसपोर्ट फॉर नेवी, कुछ फुट सोल्जर्स थे, कुछ हॉर्सेस थे, कुछ चैरियट्स थे, कुछ एलिफेंट्स थे।
तो आप समझ सकते हो पूरा वर्क डिवाइडेड रहता था। सेकेंड सब कमेटी जो होती थी, उसका काम क्या था? अरेंजिंग फॉर बुलक कार्ट्स, यानी कि जो बैलगाड़ी होती है ना, उसका अरेंजमेंट करना फॉर कैरिंग इक्विपमेंट, कि भाई वेपन्स वगैरह जो है या लोगों को इधर से उधर लेकर जाना है तो उसके लिए बुलक कार्ट वाली अलग कमेटी थी कि भैया वो बुलक कार्ट का बंदोबस्त करेंगी। Procuring food for soldiers, soldiers के लिए खाना बनाना, खाने को गैदर वैदर करना, उस सब काम की कमेटी होती थी ये। फॉडर फॉर एनिमल्स, एनिमल्स के फॉडर के लिए सेकेंड सब कमेटी काम करती थी। And recruiting servants and artisans to look after soldier, जो आर्मी है जो इतना सब कुछ वो सब कुछ संभाल रहे हैं तो उनकी देख रेख के लिए जो सर्वेंट्स थे और आर्टिसंस थे उनका, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हो कि दो कमेटीज़ थी, एक कमेटी के अंदर तो छः पार्ट थे और जो सेकंड वाली थी वो इस सब की देखरेख करती थी। एग्जाम में आ सकता है, याद रखना। अब यहाँ आगे बात करते हैं हम, एक और तरीका था पूरे के पूरे एम्पायर पे अपना होल्ड रखने का, वो था अशोका का धम्मा। जो वो प्रॉपर मैसेज कन्वे करते थे धम्मा से, उससे सब लोग कनेक्टेड रहते थे एम्पायर से, क्योंकि जो कुछ धम्मा के प्रिंसिपल्स थे वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल थे। कितने अच्छे प्रिंसिपल्स है कि बड़े बुजुर्गों की आप रिस्पेक्ट करो, सर्वेंट्स की और जो है स्लेव्स की रिस्पेक्ट करो, रिलीजन्स की रिस्पेक्ट करो, तो ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेड थे, चाहे वो कोई किसी भी धर्म का हो, वो इन सारे के सारे मैसेजेस में बिलीव करता था एंड then उसी तरीके से अशोका की रिस्पेक्ट करते थे एंड इस तरीके से पूरा का पूरा एम्पायर में अच्छे तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन रहता था। तो यहाँ आप समझ सकते हो, अगर पूछा जाए एग्जाम में कि कैसे इतना बड़ा मौर्यन डायनेस्टी में अशोका के टाइम पे ये इतना बड़ा एम्पायर कैसे चलता था, तो भाई पहला रीज़न हमने पढ़ा कि इन्होंने जो प्रोविंशियल सेंटर चूज़ करे थे बहुत समझदारी से करे थे, उससे चलता था। दूसरा, आर्मी और उनकी कमेटीज़ बनी हुई थी देख रेख करने के लिए। तीसरा, जो अशोका के जो पिलर्स उन्होंने बनवाए, जो उन्होंने धम्मा का मैसेज प्रोपिगेट करा, उसमें सबको जो है कनेक्टेड रखा। सिंपल यही है। हम पहुँचते अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, how important was the Mauryan empire. अब मैंने इतना कुछ सबसे डिटेल में तो हमने मौर्यन एम्पायर के बारे में पढ़ा है और मगध के बारे में पढ़ा है, तो क्या ये इंपॉर्टेंट था हमारे लिए? येस गाइस, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। आपको पता भी है ये सब फाइंड्स हमें कब पता चल रही थी, यानी कि ये सब बातें हमें अपनी हिस्ट्री कब बाहर आई हमारी, जब हमारे पे ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे। और ब्रिटिशर्स हमें ऐसा ही दिखाते थे दैट हाँ वो आके हमें रूल करना सिखाएंगे, हमें तो आता ही नहीं है। तो भाई जब इतना हमारा ग्लोरीफाइड पास्ट बाहर आया तो ब्रिटिशर्स तो बिल्कुल ही हैरान हो गए कि हमें, हम इंडियंस को अपनी ग्लोरीफाइड हिस्ट्री के बारे में पता चला कि हमारे यहाँ पे इतने पावरफुल लीडर्स हुआ करते थे और फिर उनको इंस्पिरेशन माना सभी ने, ठीक है। अशोका को एक बहुत बड़े इंस्पिरेशन की तरह माना जाता था। जब भी हमारा नेशनल मूवमेंट्स चले ना, तो हमारे जो नेशनल लीडर्स होते थे और पूरे इंडिया के लिए ये जो हमारे रूलर्स थे, मोस्ट पावरफुल रूलर्स आप मान सकते हो उनको कि भाई इतने अच्छे से ये पूरा का पूरा हमारे राज्य चलते थे, महाजनपद चलते थे, तो ये इसके पता चलने के बाद हमारी कंट्री में बहुत मेजर चेंजेस आए। तो आप यहाँ देख सकते हो that emergence of Mauryan empire landmark था हमारी हिस्ट्री के लिए। इंडिया में कॉलोनियल रूल चल रहा था उस समय पे, ये बात बता रखी है। तो उस समय पे जब हमें ये सब बातें पता चली, गोल्ड की कॉइन्स निकले, स्कल्पचर निकले, हमारे ग्लोरीफाइड पास्ट के बारे में पता चला, तो फिर जो है बहुत अच्छा लगा पूरे इंडिया को। और साथ ही के साथ में अशोका का जो इंस्क्रिप्शंस थे, अशोका के जो इंस्क्रिप्शंस थे पिलर के ऊपर, उस पर कितनी अच्छी बातें लिखी गई थी, तो उसे पढ़ के पता चला कि अशोका एक बहुत ही अब अलग टाइप के रूलर थे, ठीक है, वो यानी कि वो काफ़ी अच्छा मैसेज पूरे में फैला रहे थे। तो अशोका काफ़ी ना पावरफुल रूलर तो थे ही, बट साथ में हम्बल थे। तो इसलिए जो है हमारे यहाँ पे जब फ्रीडम स्ट्रगल चल रहा था तो अशोका को क्या माना जाता था, एक इंस्पिरेशन फिगर की तरह माना जाता था। तो यस, मौर्यन एम्पायर के बारे में जब हमें पता चला तो वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा। तो विद दिस ये आपका पूरा टॉपिक कंप्लीट। अब आते हैं हम न्यू नोशंस ऑफ किंगशिप पे। अभी तो हम पूरे नॉर्थ के एरिया के बारे में पढ़े हैं, मगध एम्पायर के बारे में हमने डिटेल में पढ़ लिया। अब हम सदर्न और जो हमारा डेक्कन प्लेटू है उसके में जो अलग अलग किंगडम्स होते थे उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। Topic number four, new notions of kingship. इसमें हम चोला, चेराज एंड पांड्याज के बारे में पढ़ने वाले हैं।
ओके गाइस, अब स्टार्ट करते हैं topic number four, new notions of kingship. अब यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं और एम्पायर्स के बारे में और किंगडम्स के बारे में। जैसे अभी तक तो सिर्फ हमने मौर्यन एम्पायर के बारे में ही डिटेल में पढ़ा है। तो by the second century BCE, second century BCE के बाद से हमें और एम्पायर्स के बारे में भी पता लगना शुरू हो जाता है। बेसिकली ज़्यादातर हमें चीफडम्स के बारे में पता चलता है। कौन होते हैं ये चीफडम्स अभी बताती हूँ। सबसे पहले हमें पता चलता है चेरियाज एंड पांड्याज के बारे में इन द तमिलकम। तमिलकम मतलब आप समझो ये रहे चेरियाज एंड पांड्या, ये चीफडम्स हुआ करते थे। ये रहा चेरास एंड ये रहा पांड्यास। ये देखो ये है चोलास, ठीक है, इनके बहुत फेमस है, काफ़ी बार सुना होगा आपने इनकी, ये चीफडम्स है, ठीक है। अब चीफडम क्या होता है मैं आपको बताती हूँ। देखो ये चीफडम में ना चीफ होते हैं, किंग नहीं होते। जैसे किंगडम में किंग होंगे, ये थे चीफडम्स, इसमें चीफ होते थे, एक मतलब समझ लो एक बहुत ही पावरफुल लीडर होते थे इनके। बट ये कभी कभी बाय बर्थ होते थे, यानी कि हेरिडिटरी से चल रहे हैं, जैसे राजा का बेटा राजा बनेगा तो मतलब चीफ का बेटा चीफ, और कई बार पावर से भी, कि यानी कि कोई जो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली पावरफुल है और उनमें है कैपेबिलिटी बनने की चीफ, तो वो चीफ बन जाते थे। अब चीफ का काम लगभग राजा की तरह ही होते थे, बस इनका काम ये था कि ये जैसे राजा तो टैक्स कलेक्ट करते थे ना, चीफ टैक्स नहीं कलेक्ट करते थे। चीफ जो है, जो पूरी के पूरी प्रजा होती थी उनसे मतलब आप समझो गिफ्ट्स, होमेज जो चाहे लोग उनको जो है वो उनको एज अ गिफ्ट के रूप में देते थे। और चीफ का काम होता था रिचुअल्स परफॉर्म करना, वॉर है जैसे कि युद्ध है तो उसमें सारे इंपॉर्टेंट रोल परफॉर्म करना वो चीफ करते थे। बस ये था कि उनको राजा नहीं कहा जाता तो उन्हें चीफ कहा जाता था, बाकी सिस्टम वैसे ही चलता होगा। और ना ही उनको टैक्स दिया जाता था, तो उनको ट्रिब्यूट और होमेज पे की जाती थी। तो ये मेजर डिफरेंस है। अगर आपको लगे इन्हें चीफडम्स क्यों बोल रहे हैं तो इसलिए ये याद रखना। तो यहाँ पे किंग्स नहीं होते थे, यहाँ पे चीफ्स होते थे। तो जो ये चोलास है और ये मतलब ये जो हमने अभी पढ़ा जो पांड्याज है और ये वाला जो किंग ये है, ये चीफडम्स हुआ करते थे, चेरास ये चीफडम होते थे। तो
Cheras and Pandyas in Tamilakam were the chiefdom. तो हुआ चीफ या फिर चीफडम्स तो मैंने आपको बता दिया है, पूरा हिंदी में मैंने आपको बता दिया दैट चीफ पावरफुल मैन होते थे, पोजीशन पे आते थे ये, मे बी हेरिडिटी से आए, यानी कि जो चीफ का बेटा चीफ बन जाए, या फिर उनके फंक्शन के अकॉर्डिंग कि हाँ उनमें काबिलियत है चीफ बनने की। ये जो है आसपास में इनके जो होते थे वो ऐसा नहीं होगा कि हाँ जैसे राजा के साथ में है, नहीं, इनके सपोर्टर्स होते थे और इनको टैक्स नहीं दिया जाता था, इनको ट्रिब्यूट दी जाती थी, इनको होमेज दी जाती थी। अब यहाँ चीफडम में no regular army was there, ऐसी रेगुलर आर्मी नहीं होती थी, पर जो है आर्मी को मेंटेन कर लिया जाता था जब भी कभी भी ज़रूरत पड़ेगी। ऑफिसर्स होते थे चीफडम के अंदर कि अलग अलग मंत्री होंगे जो अलग अलग कार्यों को करेंगे, बट येस चीफडम होता करते थे, ठीक है। अब सोर्सेज ऑफ these kingdom, अब ये जो किंगडम चीफडम हमें पता चलेंगे अभी, पांड्याज हो गए, अभी आगे आगे बहुत सारे पढ़ने वाले हो अलग अलग के बारे में, इनकी सोर्सेज क्या है। तो बेसिकली ये जो चेराज और पांड्याज के बारे में हमें तमिल संगम टेक्स्ट से पता चला है। तो बहुत सारी चीज़ें आप आगे पूरे हिस्ट्री की जितनी हमारी बुक खत्म होगी तब तक आप तमिल संगम टेक्स्ट के बारे में बार बार सुनते रहोगे, हमें बहुत सारी नॉलेज तमिल संगम टेक्स्ट से भी मिली है, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि सातवाहनास के बारे में। अब सातवाहनास कौन है, यहाँ पर आप इस मैप में देख सकते हो, ये रहे सातवाहनास, सातवाहनास, ठीक है। अब इनके बारे में हम पढ़ते हैं, आपको थोड़ी थोड़ी नॉलेज, जैसे मौर्यंस के बारे में तो बहुत सारा पढ़ा है ना, नहीं, सबके बारे में अब थोड़ा थोड़ा हमें पता चलेगा। सातवाहनस रूल कर रहे थे वेस्टर्न एंड सेंट्रल इंडिया, इनकी लोकेशन देख के आप समझ गए होंगे। इन्होंने रूल करा सेकेंड सेंचुरी बीसीई से सेकेंड सेंचुरी सीई तक। तो इनकी अगर हम टाइमलाइन पे देखें तो ये इन्होंने किस पीरियड के दौरान रूल करा, इन्होंने सेकेंड सेंचुरी बीसीई से इन्होंने सेकेंड सेंचुरी सीई तक, ठीक है। तो आप मतलब बिफोर क्राइस्ट से एडी तक इनका ये ऐसे इनकी टाइमलाइन में इनकी रूलिंग चली, ठीक है। अब शाकास थे, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो हमें पढ़ना है वो है शाकास के बारे में। Shaka central Asian origin kingdom था in the north western and western parts of the subcontinent. तो शाकास कहाँ है फाइंड करते हैं हम यहाँ पे, सेंट्रल ये रहे, देखो ये रहा शाका रूलर्स, ठीक है। तो यहाँ पे आप मैप देखते हुए चलोगे इस तरीके से, आपके तो बुक में साथ में ही होगा, मुझे तो यहाँ पे जूम इन जूम आउट करना पड़ा, तो आप ध्यान से देखो। तो ये रहा सातवाहनास, ये रहे चेरास, पांड्यास, और यहाँ पे ये जो ये गुजरात वाला एरिया, यहाँ पे ये है शाका रूलर्स, ठीक है। तो इनके बारे में और भी अभी डिटेल में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो अभी आगे चलते हैं हम और किस किस के बारे में हमें बता रखा है। तो अभी तो ऐसा नहीं है कि बस मौर्यन एम्पायर के बारे में हमें पता चला, हमें और भी बहुत सारे एम्पायर्स के बारे में पता चला था। अब आता है हमारा टॉपिक नंबर 4.2 जिसका नाम है डिवाइन किंग्स। अब इस टॉपिक का मतलब क्या है, देखो इस टॉपिक में हमें बताया जाएगा कि कई बार ना जो रूलर्स होते थे अपनी रूलिंग, अपनी पावर को जो है प्रजा के ऊपर, लोगों के ऊपर एम्फोसाइज करने के लिए खुद को डिवाइन फॉर्म में शो करते थे। जैसे काफ़ी सारे रूलर्स ऐसे थे, अभी आप पढ़ोगे कौन से रूलर थे, वो अपने पीछे लगाते थे सन ऑफ गॉड, ठीक है। वो खुद को कहते थे देवपुत्र, जिससे कि जो प्रजा है वो उनमें बिलीव करे कि हाँ ये भगवान के भेजे हुए हैं, हमें इनकी बात माननी होगी, ये हमारे लिए भेजे गए हैं, सो that ये हमें रूल करे, ठीक है। बहुत सारे रूलर्स ऐसे होते थे जो अपने आप को डिफाइन फॉर्म में जो है प्रेजेंट करते थे। तो वो कौन से रूलर्स थे, सबसे पहले हमें बता रखा है कुशानास, ठीक है। ये कब से कब तक थी, ये फर्स्ट सेंचुरी बीसीई से फ़र्स्ट सेंचुरी सीई तक जो कुशानास थे, इन्होंने सेंट्रल एशिया और नॉर्थ वेस्ट इंडिया पे रूल करा है। कुशानास मैं आपको फिर से मैप पे दिखा देती हूँ सो that आपको जगह से समझ में ये रहे कुशाना रूलर्स का पूरा का पूरा ये एरिया में कुशाना रूलर्स रूल करते थे। तो येस ये आ, वो स्ट्रैटेजी यूज़ करते थे डिवाइन किंग वाली, ठीक है। इनकी स्ट्रैटेजी थी अपने आप का स्टेटस अपना दिखाने के लिए they use to present them in the divine form, ठीक है। ये अलग अलग डेटीज़ के साथ खुद को जो है उनको, उनके साथ खुद को एसोसिएट करते हुए बताते थे। बड़े बड़े स्टैचूज़ हमें मिले हैं बहुत सारे कुशाना रूलर्स के। एक स्टैचू हमें मिला है मठ में, मथुरा के पास, यूपी में। हमारे को जो है यूपी में, मथुरा नहीं, मठ जो है यूपी में, उसमें हमें एक बहुत बड़ा कोलोसल स्टैचू मिला है कुशाना रूलर्स का, और उस पर कुछ नीचे बातें भी लिखी गई, आप बुक में पढ़ सकते हो। तो उसको देख के पता चलता है that yes they use to personify themselves ऐसा एज अ डिवाइन किंग, खुद को वो ऐसा शो करते थे, ठीक है। साथ ही के साथ में अफगानिस्तान की श्राइन्स में जो है हमारे को भी बहुत सारे बड़े बड़े स्टैचूज़ मिले कुशाना रूलर्स के, और ये कुशाना रूलर्स ही थे जिन्होंने बहुत एक्सपेंसिव एक्सपेंसिव गोल्ड कॉइन्स भी मिंट करे थे। आगे आप इनके बारे में पढ़ोगे। तो कुशाना खुद को जो है गॉड लाइक शो करते थे और वो अपने पीछे टाइटल अडॉप्ट करते थे जैसे सन ऑफ गॉड, जैसे भी जो कुशाना रूलर का नाम है उसके पीछे वो लगाते थे सन ऑफ गॉड। ऐसा चाइना में भी बहुत बार किया जाता था, चाइनीज़ काफ़ी सारे एम्परर भी अपने आप को सन ऑफ हेवन ऐसे कुछ करके वो लोग भी अपने पीछे लगाते थे। हाँ, वो कहते थे खुद को सन्स ऑफ हेवन। तो ये आपको समझ में आ गया कुशानास के बारे में। कुशानास का टाइम पीरियड क्या है, फर्स्ट सेंचुरी बीसी से first century CE. Time period के लिए आपको मेरे नोट्स में पूरा एक ब्लॉक मिल जाएगा जहाँ पे हर रूलर और उनका टाइम पीरियड मिल जाएगा, तो ऐसे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप हमें पता चलेगा अभी तक हमने कितने सारे और एम्पायर पढ़ लिए। आपने चेरास पढ़ लिया, पांड्यास पढ़ लिया, सातवाहनास के बारे में मैंने आपको बताया और कुशानास के बारे में बता दिया। अब पढ़ते हैं हम गुप्ता एम्पायर के बारे में। तो by the fourth century, fourth century अब देखो बी सी ई हट गया, अब हम आ गए हैं सी ई पे। पर्टिकुलरली अब हम प्रेजेंट में आ चुके हैं, मतलब ये वाली लाइन में अपनी आ चुकी है जिसको आप ए डी कहते हो। अब कुछ हम आगे बी सी नहीं बोलेंगे, सिर्फ फोर्थ सेंचुरी मतलब फोर्थ सेंचुरी सी ई, ठीक है। तो by the fourth century C E evidence of larger states including Gupta empire. अब बहुत बड़े बड़े एम्पायर और लार्जर स्टेट्स हमें मिलने शुरू होते हैं, फॉर एग्जाम्पल गुप्ता एम्पायर, ठीक है। अब जो गुप्ता एम्पायर था उसके बारे में हम बता रखा है दैट गुप्ता एम्पायर के जो रूलर्स होते थे वो समानतास पे डिपेंडेंट होते थे। तो अब इसके लिए हमें समानता जानना ज़रूरी है कि ये समानतास कौन होते थे। तो समानतास होते थे बहुत पावरफुल मैन एक लोकल एरिया में, यानी कि ये एक एरिया पर्टिकुलर लोकल एरिया है, यहाँ का सबसे पावरफुल इंसान, ठीक है, सबसे पावरफुल इंसान यहाँ का वो होता था यहाँ का समानता। अब पावरफुल क्यों होता था? क्योंकि इसके पास बहुत सारा लैंड होता था, वहाँ के लोग इसकी बात माना करते थे और ये वहाँ पे बहुत सारे लैंड को कंट्रोल करता था, पीजेंट्स को कंट्रोल करते थे। तो ये हो गए वहाँ के समानता, ठीक है। अब जो ये गुप्ता एम्पायर था, गुप्ता एम्पायर चलता था बहुत सारे समानतास के सपोर्ट के ऊपर। तो ये हमें इनकी इंस्क्रिप्शंस वगैरह पढ़ के पता चला है। तो समानतास क्या करते थे, जो किंग होते थे, जो गुप्ता एम्पायर के किंग होते थे, उनको वेरियस अलग अलग लोकल एरियाज के जहाँ जाके समानता होते थे वो जाते थे उनके पास, तो वो तब उनको होमेज पे करते थे, यानी कि कोई गिफ्ट लेके जाएंगे राजा से मिलने जा रहे हैं तो, ट्रिब्यूट लेके जाएंगे राजा से मिलने जा रहे हैं तो, और जो मिलिट्री का सपोर्ट था, यानी कि अगर युद्ध होगा तो अगर मिलिट्री चाहिए तो मिलिट्री भी ये सारे समानताज ही देते थे। और समानता बहुत पावरफुल होते थे क्योंकि समानता पे बहुत ज़्यादा लैंड रिसोर्सेज थी, सारा लैंड इनके पास होता था, तो बहुत सारे समानताज मिलके जो है किंग को सपोर्ट करते थे और ऐसे गुप्ता एम्पायर चलता था। अब कभी कभी ऐसा भी हो जाता था कि जो बहुत पावरफुल समानता हो गए वो किंग की सुननी बंद कर देंगे, तो फिर वहाँ प्रॉब्लम क्रिएट होती थी। और कई बार ऐसा भी होता था रूलर्स है वो भी समानतास बन जाते थे, और कई बार कोई समानता अगर बहुत पावरफुल हो जाए तो वो किंग की नहीं सुनते थे, ऐसा कुछ वहाँ पे चलता रहता था गुप्ता एम्पायर में।
जो वीक कि जो
अब हमारे पास सोर्स क्या है गुप्ता एम्पायर के बारे में जानने की, जैसे चेराज और पांड्याज की सोर्स थी तमिल संगम टेक्स्ट। गुप्ता एम्पायर के बारे में जानने के लिए हमारे पास बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि लिटरेचर, बहुत सारे टेक्स्ट हैं जिनके बारे में इनके बारे में लिखा गया है, कॉइन्स है बहुत सारे गुप्ता एम्पायर के, इंस्क्रिप्शंस है बहुत सारी गुप्ता एम्पायर की, इंक्लूडिंग प्रशस्ति। प्रशस्ति मतलब क्या हुआ, प्रशंसा करनी, मतलब समझ गया ना आप, जैसे किसी को प्रेज करना, तो प्रशस्तिज होती थी, लिखी जाती थी पोएम फॉर्म में in the praise of kings. और एक बहुत फेमस प्रशस्ति है जिसका नाम है the Prayag Prashasti, also known as the Allahabad pillar inscription, composed in Sanskrit by Harisena. तो ये डायरेक्ट एग्जाम में वन मार्कर में आएगा, इसे याद रखना। हरिसेना जो कोर्ट पोएट थे किसके, एक गुप्ता रूलर जिनका नाम था समुद्र, तो इन्होंने इनकी प्रशंसा में, समुद्रगुप्त की प्रशंसा में हरिसेना ने एक पूरी प्रशस्ति लिखी थी। तो ये जो है इनके थ्रू भी हमें इनके बारे में पता चला। तो सोर्सेज क्या है गुप्ता रूलर्स के बारे में जानने की, कॉइन्स हैं हमारे पास में, बहुत सारी इंस्क्रिप्शंस हैं हमारे पास में, और जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रशस्तिज हैं हमारे पास में। उसमें से एक हाईलाइटेड जो हमें बता रखी है जो संस्कृत में लिखी गई है बाय हरिसेना। हरिसेना कौन थे, समुद्रगुप्त के जो है ये कोर्ट पोएट थे in the fourth century CE में। तो आपको गुप्ता एम्पायर के बारे में पता चल गया। और गुप्ता एम्पायर किस पे वर्क करते थे, they were supported by the Samantas. ठीक है, तो एग्जाम में समानतास आए तो मेरे प्यारे प्यारे भाई बहनों को पता होगा समानतास कौन है। चलो अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे जो है चेंजिंग कंट्री साइट। अब बहुत बार हमने राजाओं के बारे में पढ़ लिया, किंगडम के बारे में पढ़ लिया, अब जानेंगे थोड़ा बहुत लोकल ऑर्डिनरी पीपल के बारे में। अब इनके बारे में जानना पड़ गया बिल्कुल भी आसान नहीं होता है, क्योंकि राजा लोग इंस्क्रिप्शन लिखवाते थे, अब ये सब या बहुत अमीर लोग कराएंगे इन काम को कि वो कुछ लिख रहे हैं, ऑर्डिनरी लोग, ठीक है, उनके बारे में जानने के लिए हमारे पास ज़्यादातर कोई सोर्स होती ही नहीं है, कोई उनके अकाउंट्स नहीं होते। बट एक चीज़ थी जिन्होंने, जिनको हिस्टोरियंस ने यूज़ करा, वो थी एंथोलॉजीज़। एंथोलॉजीज़ मतलब जैसे स्टोरी बुक्स टाइप आप समझ लो, ठीक है, जो लिखी जाती थी। कई बार लोकल फोक टेल्स जो होती हैं, जो कहावतें चलती आ रही हैं, वो जो बातें चलती आ रही हैं, कहानियाँ सुनाते रहती हैं जो, तो दो हमारे पास एंथोलॉजीज़ है, जताकाज एंड पंचतंत्रा। पंचतंत्रा के बारे में आपने सुना भी होगा। तो पंचतंत्र और जताका टेल्स जो है उनको पढ़ा हिस्टोरियंस ने, और उससे उन्होंने पता लगाया कि ऑर्डिनरी पीपल जो है कैसे वहाँ रहा करते होंगे। और स्पेशली उन्होंने स्टडी करा popular perceptions of king. Perception मतलब आपको पता है ना कि आप किसी इंसान से मिले और उसके बारे में आप क्या सोच रहे हो, परसीव क्या कर रहे हो, क्या आपकी धारणा सोच है उसके बारे में।
सिमिलरली इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे दैट जो लोग थी, जो प्रजा होती थी, कोई भी किंगडम है, चाहे वो मगध एम्पायर लो, मौर्य डायनेस्टी लो, गुप्ता एम्पायर लो, कोई भी जो डायनेस्टी किंग्स होते थे, ज़्यादातर उनमें जो वहाँ की प्रजा थी वो क्या सोचते होंगे किंग के बारे में, ये जानने के लिए हिस्टोरियंस ने स्टडी करा जताकास को और पंचतंत्रा को। अब उसमें से एक जताका में हमारे को एक स्टोरी मिली है, उससे आप समझ सकते हो कि कई बार जो है प्रजा को ये सब भी जो है सहन करना होता होगा। जैसे कि एक बहुत फेमस है ये जताका की स्टोरी जिसका नाम है गना टिंडू, ठीक है। तो ये मे बी मैं प्रोनाउंस गलत कर रही हूँ, बट आप स्पेलिंग सही लर्न कर लेना। इसमें बताया गया है प्लाइट ऑफ पीपल कि लोग बहुत दुखी थे राजा की वजह से। इसमें क्या स्टोरी बताई गई, चलो स्टोरी फॉर्म में ही बताती हूँ आपको। एक बारी क्या होता है कि एक राजा होते हैं, वो सोचते हैं कि अरे आ, मेरी जनता मेरे बारे में क्या सोचते हैं, मैं पता लगाना चाहता हूँ, तो वो डिस्गाइज में, ठीक है। तो वो एक बार एक मूवी में भी ऐसा दिखाया गया था, तो वो ऐसे मतलब वो है राजा बट वो सिंपल इंसान का, ऑर्डिनरी पीपल का पूरे कपड़े वपड़े पहन के वो अपने राज्य में चले जाते हैं। वहाँ पर जाके देखते हैं, इधर उधर लोगों से बात करते हैं और पूछते हैं तुम्हें तुम्हारा राजा कैसा लगता है। तो वहाँ पे लोग, वहाँ की जो आम जनता थी वो तो उन्हें आम इंसान ही समझ रहे थे, उन्हें थोड़ी पता था उनका राजा है। तो उनको बताते हैं कि अरे हमारा तो ज़िंदगी ऐसी है, सुबह आके जो टैक्स कलेक्टर है राजा के वो हमें लूटते हैं, वो कहते हैं हमें पैसा दो पैसा दो, अपनी क्रॉप्स में से रेंट दो, ये करो वो करो, वो हमारे को लूटते हैं। और जैसे ही रात होती है तो रॉबर्स यानी कि चोर जो डकैत हैं वो आके हमें लूट लेते हैं। हमारी तो ज़िंदगी बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा मतलब बुरी है और बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स उन्हें फेस करनी पड़ती है। तो इससे आप समझ सकते हो कि दैट एट टाइम्स ऐसा होता था कि जो जनता होती थी या जो प्रजा होती थी वो राजा के रूल से खुश नहीं होती थी, ठीक है। तो उसके बाद जो है उन्हें पता चलता है कि कई बार ऐसा भी होता था, इन इन स्टोरीज़ वगैरह को पढ़ के हमें पता चला दैट कई बार क्या होता था, लोग जब इतने ज़्यादा परेशान हो जाते थे टैक्स पे कर कर के और रॉब हो हो के, तो वो कई बार क्या करते थे, वो अपना पूरा एरिया जो राजा के अंडर अंडर जो किंगडम होता था उसको छोड़ के फॉरेस्ट एरियाज़ में चले जाते थे कि भाई फॉरेस्ट में जाके रह लेंगे, फॉरेस्ट वाले ड्वेलर्स बन जाएंगे, सो that वो इन सब चीज़ों से उन्हें टैक्स नहीं देना पड़ेगा, उनको आके लोग रॉब नहीं करेंगे। तो बहुत सारे लोग फॉरेस्ट में शिफ्ट हो जाते थे, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पता चला perceptions of the local people के बारे में कि लोकल पीपल को क्या सहन करना पड़ता होगा, उन्हें बहुत ज़्यादा टैक्सेस देने पड़ते थे। एंड यस, हमें पता भी है दैट बहुत सारे किंग्स ऐसे थे जो हैवी टैक्सेस जो है अपने जनता से जो है वो वेल करते थे। तो एज दिस स्टोरी इंडिकेट्स, तो इस स्टोरी को पढ़ने के बाद तो हमें यही लग रहा है कि ऐसा नहीं है कि हर जगह पे अच्छा रिलेशनशिप था between the king and the प्रजा, कभी कभी रिलेशनशिप स्ट्रेन भी होते थे क्योंकि ज़्यादातर किंग्स अपने जो है रेवेन्यू जनरेट करने के लिए बहुत ज़्यादा टैक्स लेते थे, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ टैक्स ही लिया जाता था रेवेन्यू जनरेट करने के लिए, और भी बहुत सारी कोशिश करते थे अपनी रिसोर्सेज बढ़ाने के लिए किंग। तो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आएगा, उसमें हम जानेंगे कि कैसे एक एम्पायर है, सपोज करो जैसे अब हमारी गवर्नमेंट है, हमारी गवर्नमेंट इकोनॉमिक पॉलिसीज़ लगाती है सो that हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो। तो यहाँ पे जो किंगडम्स होते थे उसमें राजा जी क्या करते थे, पूरा मंत्रीगण क्या करता था सो that वहाँ पे प्रॉस्पेरिटी आए, वहाँ पे जो है इंक्रीज हो प्रोडक्शन। तो ओके, तो चलो देखते हैं क्या तरीके अपनाते थे किंग और पूरे किंगडम्स में strategies for increasing production. Production बनाने के लिए कि भाई एग्रीकल्चर हार्वेस्ट अच्छा हो तो उससे जो है ऑब्वियसली वहाँ पे प्रोडक्शन इंक्रीज होगा। तो सबसे पहला है, मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग ऑफ द चैप्टर में जब हमने पढ़ा था क्या क्या चेंजेस आए थे, तो एक बार मैंने ये भी बोला था कि एग्रीकल्चरल थोड़ा एडवांस हो गया था, एग्रीकल्चर में चेंज आया। जैसे आज के ज़माने में हम क्या कहते हैं, हमने नई नई टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करी, वाटर व्हील से ट्यूबवेल आई और अलग अलग टाइप की इरीगेशन के लिए फैसिलिटीज़ आई, तो उस ज़माने में भी चेंजेस हुआ करते थे। जैसे कि प्लॉ, प्लॉ जो है उसमें चेंज आया काफ़ी सारे एरियाज में, मैं अभी बताती हूँ कौन से एरिया में। आयरन टिप्ड प्लॉ शेयर को यूज़ करना शुरू करा, यानी कि जो प्लॉ होगा उसकी जो टिप होगी वो आयरन की होगी, सो that जो सॉइल है उसको आसानी से और थोड़े और बेटर वे में जो है उसे टिल्ट कर सके, ठीक है। तो एल्यूवियल प्लेन में और गंगा और कावेरी नदी के किनारे वाला जो एरियाज था सिक्स सेंचुरी बी सी से ही, यानी कि सिक्स सेंचुरी बी सी वो बिल्कुल स्टार्टिंग वाले पीरियड से ही आयरन टिप प्लॉ शेयर हुआ यूज। तभी तो मैंने आपको कहा था कि भाई आयरन का यूज़ हो गया था शुरू। तो जो आपको बुक की स्टार्टिंग में बताया जाता है वही डिटेल में आप पूरे चैप्टर में पढ़ रहे होते हो, ठीक है। तो ऑयल सॉइल को टिल्ट, टिल्ट मतलब सॉइल को टर्न करने के लिए जो हैवी रेनफॉल के इलाके थे वहाँ पे ये होना स्टार्ट हो जाता है। और गंग, तो पहला एडवांसमेंट क्या हुआ कि भाई आयरन टिप प्लॉशेयर होना यूज़, यूज़ करना हमने स्टार्ट करा प्रोडक्शन इंक्रीज करने के लिए। दूसरा, गंगा वैली के किनारे जहाँ पे पैडी यानी कि चावल के खेत हुआ करते थे वहाँ पे ट्रांसप्लांटेशन प्रैक्टिस करनी शुरू करी। अब ट्रांसप्लांटेशन मतलब आपकी बुक में बता रखा है बेसिकली क्या कि मतलब एक जगह पे प्लांट को उगाया गया और फिर उसे कहीं और जाके पर्टिकुलरली उसको ग्रो करा गया सो that और ज़्यादा प्रोडक्शन उसका इंक्रीज़ हो पाए। अब आयरन टिप जो प्लॉशेयर था ऐसा नहीं था पूरे सब कॉन्टिनेंट यानी कि पूरे इंडिया में फैल चुका था, हर जगह पे यूज़ हो रहा था, नहीं, काफ़ी सारे पार्ट जैसे कि जो सेमी एरिया एरिड पार्ट था पंजाब का और राजस्थान का, पंजाब और राजस्थान का जो सेमी एरिड यानी कि जहाँ बारिश होती भी थी और नहीं भी होती थी, सेमी एरिड टाइप का, वहाँ पे तो ट्वेंटी सेंचुरी में जाके आयरन टिप प्लॉसियर आया था, ठीक है। वहाँ मतलब इतनी लेट आया और कहाँ सिक्स सेंचुरी बी सी से यूज़ हो रहा था। अगर हिली एरिया की बात करें, नॉर्थ ईस्ट की और सेंट्रल कॉन्टिनेंट की बात करें तो वहाँ पे इरीगेशन के लिए टैंक बनने शुरू हुए, वेल बनने शुरू हुए और केनाल्स भी बनने शुरू होते हैं। तो काफ़ी सारे, अब केनाल तो भैया बहुत महंगा बनेगा, ऐसे तो नहीं आसानी से बन जाएगा केनाल। तो जब भी केनाल बनना होता था तो कम्युनिटीज़ या फिर जो कोई बहुत पावरफुल इंसान होता था, काफ़ी अमीर, और कई बार राजा जो है केनाल्स बनवाते थे। अब जब कोई ऐसा केनाल बनवाता था तो फिर वो अपनी वाहवाही करने के लिए, अपनी तारीफ़ें करने के लिए उसकी इंस्क्रिप्शन भी लिखवाते थे कि भाई ये फलाना केनाल इन्होंने बनवाया है, ठीक है। तो हमारे बुक में एक सोर्स भी हमारे को गिवन है, कोई लेक के किनारे में कोई कुछ जो बनाया वो किसने बनवाया है, ठीक है। तो ऐसे जब भी कोई ऐसी बड़ी चीज़ बनती थी तो उसके आसपास में इंस्क्रिप्शन लगी होती थी कि ये इन इंसान ने बनाई है, तभी तो हमें पता चला, ठीक है। तो ये हो गया, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, टू मार्कर में आ सकता है, मतलब जो भी आपके पैटर्न के हिसाब से हो, स्ट्रैटेजीज फॉर इंक्रीजिंग प्रोडक्शन। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे जो है डिफरेंसेस इन रूरल सोसाइटी। तो क्या डिफरेंसेस थे? डिफरेंसेस मतलब अमीरी गरीब का फ़र्क था। जैसे वो हड़प्पा में भी वो आर्कियोलॉजिस्ट चाह रहे थे कि उन्हें पता चल जाए कि भैया अमीरी गरीबी का फ़र्क था या नहीं, उन्हें इतना पता नहीं चला था वहाँ पे तो। बट यहाँ पे हमें डेफिनेटली पता चला है कि येस अमीरी गरीबी का फ़र्क डेफिनेटली था सोसाइटी के अंदर। बहुत सारे तमिल संगम टेक्स्ट से, बुद्धिस्ट टेक्स्ट से, बहुत सारी लिटरेचर के थ्रू हमें पता चला है that yes differences among people was there ठीक है।
तो डिफरेंसेस डेफिनेटली होते थे सोसाइटी में तो चलो पढ़ते हैं उसके बारे में।
अभी
तो हमारे पास बुद्धिस्ट टेक्स्ट है जिससे हमें पता चलता है कि भाई हाँ डिफरेंसेस थे। जैसे कि कुछ स्टोरीज हैं जहाँ पे हमें बताया गया है कि लैंडलेस एग्रीकल्चरल लेबर्स हुआ करते थे, यानी कि जो आ, मतलब किसी और के लैंड पे जाके काम करते थे उन पर अपना लैंड नहीं होता था, ठीक है। स्मॉल पीजेंट्स हुआ करते थे और लैंड होल्डर्स हुआ करते थे। स्मॉल पीजेंट मतलब जिनका छोटा फार्म है उस पर वो फार्मिंग कर रहे हैं और लैंड होल्डर्स यानी कि बड़े बड़े फार्म है और वो दूसरों से वहाँ पे काम करा रहे हैं, ठीक है। तो जो ये वाले थे second and third small peasant and land holders, इनको कहा जाता था गहपति, ठीक है। तो आप समझ सकते हो जैसे आज के ज़माने में हम कहते हैं ना कि क्लास है, ये मिडिल क्लास हो गया, ये रिच हो गए, ये ऐसे हो गए, इस तरीके से उस ज़माने में भी होता था कि ये तीन लेवल्स में डिवाइडेड थी, पूरे की पूरे डिफरेंसेस ऑब्वियसली थे, ठीक है। अब जो है तमिल लिटरेचर जो संगम टेक्स्ट है वहाँ से भी हमें पता चला है कि डिफरेंसेस थे। जैसे कि जो प्लॉमेन हुआ करते थे उनको बोला जाता था उज्वर, ठीक है। ये सब वन मार्कर्स है, भरे हुए हैं इस वाले टॉपिक में वन मार्कर्स, आप लिखते रहो, ठीक है। तो चलो सबको पता है जो लार्ज लैंड होल्डर्स होते थे, यानी कि अब यहाँ से आपको डिफरेंस पता है, एक इंसान है जिसमें बहुत सारा लैंड हुआ करता था तो उन्हें क्या बोला जाता था तमिल संगम टेक्स्ट में वल्लार, ठीक है। तो मे बी प्रोनाउंसिएशन तो मेरी सही नहीं होगी, तो आप इसकी स्पेलिंग देख लेना। जो प्लोमेन हुआ करते थे यानी कि जो farmers हो गए उन्हें उज्वर कहा जाता था, और जो स्लेव्स होते थे उन्हें अदिमय, ठीक है, उन्हें ऐसे कहा जाता था। तो ऑब्वियसली डिफरेंसेस थे सोसाइटी के अंदर, तो वो हमें पता चल गया। एंड यहाँ आप ये भी समझ सकते हो कि बेसिक डिफरेंस जो था वो था according to the access to the land. जिसके पास लैंड है वो अमीर है, जिसके पास लैंड नहीं है वो मिडिल, मतलब वो तो लैंडलेस लेबरर्स हो गए, जिस पे कुछ थोड़ा लैंड होता था, जैसे हम कहते हैं मिडिल क्लास कह रहे हैं, तो उनको स्मॉल पीजेंट्स हमने कह दिया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इस तरीके से डिफरेंसेस ऑब्वियसली सोसाइटी में थे, ठीक है। तो भाई हड़प्पा वालों को तो हमें पता नहीं चला था, बट यहाँ पे हमें डेफिनेटली डिफरेंसेस थे वो पता चल चुका है। अब हमने जब लैंड की बात करी ली है कि लैंड कितना इंपॉर्टेंट है, तो आता है हमारा टॉपिक 5.4 जो है land grants and new ruling elites, ठीक है। अब लैंड ग्रांट्स क्या होता है? लैंड ग्रांट मतलब कि डोनेशन करना लैंड की। कई बार राजा या पावरफुल लोग जिनके पास बहुत लैंड होता था वो पर्टिकुलर पर्पसेस के लिए, ज़्यादातर रिलीजियस पर्पस होते थे कि कोई प्रॉपर किसी इंस्टीट्यूशन बनाने के लिए लैंड को ग्रांट किया जाए, और भी काफ़ी सारे अलग अलग रीजंस के लिए लैंड ग्रांट करते थे। अब लैंड ग्रांट कौन करेगा? जिसको बहुत सारा लैंड है, जो अमीर है ऑब्वियसली वही करेगा, हर कोई तो करेगा नहीं, ठीक है। अब लैंड ग्रांट्स के बारे में हमें कैसे पता चला? तो जैसे कि आपको पता है कि जब घर खरीदते हैं तो रजिस्ट्रीज होती है, तो वैसे ही जब भी किसी को लैंड ऐसे डोनेट करा जाता था तो उस समय में एक मतलब उस चीज़ को रजिस्टर करा जाता था। रजिस्टर करा जाता था इंस्क्रिप्शंस पे, कई बार रॉक की इंस्क्रिप्शंस होती थी और ज़्यादातर तामपत्र यूज़ करे जाते थे। तामपत्र मतलब कॉपर की प्लेट्स बनी होती थी और उसके ऊपर लिखा जाता था कि हाँ भाई इस इंसान ने ये डोनेट करा है इतना लैंड, और उसका पर्पस क्या है, क्यों करा है, कितने सालों के लिए करा है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा उस पर लिखा जाता था, ठीक है। तो अब ये सब कुछ जो कुछ हमें पता चल रहा है ना, ये सब हमें इसलिए पता चल रहा है क्योंकि वो जो डिसाइफरमेंट हो गया था ब्राह्मी खरोष्ठी स्क्रिप्ट का,
और जो इतनी सारी लैंग्वेजेस हमारे अलग अलग लोगों ने डिसाइफर कर दी, जब हमें वो पुराने ज़माने की भाषा पढ़नी आई तो हमें इंस्क्रिप्शन से पढ़ के ये सब पता चला। तभी टॉपिक के स्टार्टिंग पे आपको लिखा गया था प्रिंसेप एंड पियादसी। कई बार लगता है स्टार्टिंग में क्यों बताया गया है, तो स्टार्टिंग में ही हमें बता दिया गया है कि ये दो स्क्रिप्ट डिसाइफर कर ली गई थी, इसीलिए हम इन इंस्क्रिप्शंस को पढ़ रहे हैं। अब कोई लैंड ग्रांट मिला है, उस पर अगर उस वाली लैंग्वेज में लिखा है तो इसलिए हमने जब वो लैंग्वेज को समझा तभी हम उसको पढ़ के समझ पाए, ठीक है। तो ये तो मैंने आपको एक्स्ट्रा बात बता रही थी, तो ये सब मैं आपको बता चुकी हूँ। सेवन सेंचुरी से हमें बहुत सारी इंस्क्रिप्शंस मिली थी जो संस्कृत में लिखी गई थी, और तो संस्कृत वाली को तो हम लोग पढ़ते थे, समझते थे, और काफ़ी सारी ऐसी होती थी जो लोकल लैंग्वेज में होती थी, जैसे तमिल में और तेलुगु में, ठीक है। अब हमें मेजर यहाँ पे पढ़ना है, फोकस एरिया हमारा रहेगा प्रभावती गुप्ता पे। प्रभावती गुप्ता कौन थी? ये डॉटर थी चंद्रगुप्त टू की। गुप्ता एम्पायर के जो चंद्रगुप्त जी थे, चंद्रगुप्त टू, उनकी बेटी थी प्रभावती गुप्ता। इनकी मैरिज हुई थी वकटास में। तो अभी आप मैप पे देखोगे तो आप दिख जाएगा कि गुप्ता एम्पायर अलग है और वकटास किंगडम कहाँ पे है, ठीक है। ये डेक्कन में बहुत पावरफुल किंगडम था, तो उनकी शादी हुई थी, वो वहाँ की महारानी बन गई थी, ठीक है। अब वुमेन को बेसिकली जो है नेक्स्ट वाले चैप्टर में पढ़ोगे, काफ़ी जगहों पे जो वुमेन थी उनको जो है लैंड रखना अपने पास अलाउड नहीं था, ठीक है, कि पर्टिकुलर सोल एक्सेस वुमेन को के पास लैंड की नहीं थी, कि एक पर्टिकुलर लैंड है तो अकेली एक वुमेन उसकी ओनर नहीं हो सकती। तो अगर आप किसी चीज़ के ओनर नहीं हो तो आप उसे डोनेट कैसे कर सकते हो। तो ऐसा हुआ था कि जो प्रभावती गुप्ता थी उनके हमें काफ़ी इंस्क्रिप्शंस मिली है जहाँ पे उन्होंने लैंड को डोनेट करा है। तो डेट मीन्स प्रभावती गुप्ता एक एक्सेप्शन थी कि उनके पास अपना लैंड था। उसके कुछ भी रीजंस हो सकते हैं कि या तो मे बी वो क्वीन थी इसलिए उनके पास अपना लैंड हो, इसलिए उन्होंने लैंड डोनेट करा था, या फिर ये भी हो सकता है कि हाँ ये रूल तो था, ये ऐसा नॉर्म था कि हाँ वुमेन को सोल एक्सेस नहीं हो सकती उनको लैंड की, बट ऐसा भी हो सकता है कि यूनिफॉर्मली हर जगह में उस रूल को नहीं माना जाता हो, कुछ लोग मानते हो कुछ लोग नहीं मानते हो। तो ये हमें स्कॉलर्स ने ऐसे बताया। बट हाँ प्रभावती गुप्ता ने काफ़ी सारे लैंड अलग अलग पर्पसेस के लिए डोनेट करे हैं, ठीक है। तो she was exception, इसलिए वन मार्कर में इनको याद रखना, ठीक है। Now the inscriptions also give us an idea about the rural population. अब जो ये इंस्क्रिप्शंस होती है इसके बारे में हमें रूरल एरियाज़ के बारे में भी काफ़ी पता चला है। देखो रूरल एरियाज़ में, गाँव में, अभी मैं आपको शहर शहर बता रही हूँ, महाजनपद, बड़ी बड़ी बातें हमने करी हैं अभी किंगडम्स वगैरह की। अब आते हैं प्रॉपर गाँव में कैसा सिस्टम रहता था। तो गाँव में क्या होता था, लॉर्ड हुआ करते थे, एक पर्टिकुलर लॉर्ड होता था गाँव का, उसके पूरे गाँव के लोगों को उसकी बात सुननी होती थी, जितने भी रेवेन्यू टैक्स ड्यूज उसको उसे पे करने होते थे, ठीक है। जो लोग होते थे उनके पास अलग अलग साइजेस के लैंड है, कोई लैंडलेस एग्रीकल्चर लेबर है, किस पे बहुत लैंड है, कोई स्मॉल पीजेंट हुआ करते थे, ठीक है। और लैंड ग्रांट्स हमें पूरे कंट्री से मिले हैं, अलग अलग पर्पसेस के लिए हमें लैंड ग्रांट्स एक दूसरे को जो है कोई किसी को किसी रीज़न के लिए डोनेट करा है, कोई किसी रीज़न के लिए डोनेट करा है। और लैंड का वो भी होता था, कोई छोटा सा लैंड डोनेट करा है, कोई बहुत बड़ा लैंड जो है उसको डोनेट कर रहे हैं, ठीक है। तो विद दिस ये टॉपिक हमारा कंप्लीट होने वाला है, ठीक है। अब जो है ये जो हमारे स्कॉलर्स होते हैं ना, इन्होंने सोचा कि जो किंग है या जो पावरफुल लोग हैं ये लैंड डोनेट एक्चुअली में करते क्यों होंगे, क्या रीज़न होगा इनका लैंड डोनेट करने का। तो इस पर इनकी बहुत बड़ी डिबेट हो गई है, आपस में इनकी डिबेट स्टार्ट हो जाती है कि लैंड डोनेट क्यों किया जाता होगा। अब कुछ स्कॉलर्स ऐसे कहते हैं कि जब किंग को ऐसा लगता होगा कि मेरी जो है, मेरी जो जैसे ना गुप्ता किंगडम में कहा गया कि वो काफ़ी ज़्यादा लैंड ग्रांट करते थे, तो ऐसा कहा गया कि ये कहते थे कि जब कोई किंग को ऐसा लगता था ना कि उसकी पावर रिड्यूस हो रही है, क्योंकि गुप्ता एम्पायर में मैंने आपको बताया समानतास चलते थे, कई बार समानतास बहुत पावरफुल हो जाते थे, तो कई बार अगर किंग को लग रहा है कि अरे मेरी पावर कम हो रही है तो वो लैंड ग्रांट करके अपने साथी बना लेते थे, अपने एलाइज इकट्ठे करते थे। तो कुछ स्कॉलर्स ऐसे कहते हैं लैंड ग्रांट इसलिए होता था कि सो that जो है अपने जो अपने साथी बना ले किंग्स, इसलिए लैंड ग्रांट करते थे। अब कुछ लोग जो दूसरे स्कॉलर है वो कहते हैं ज़्यादातर लैंड ग्रांट इसलिए होता होगा सो that king को ऐसा दिखाना है कि हाँ वो बहुत अच्छे हैं, वो बहुत सुप्रीम है, इसलिए वो लैंड ग्रांट करते होंगे। तो यही चीज़ मैंने यहाँ पे आपको बता रखी है कि काफ़ी ज़्यादा डिबेट हो गई थी कि क्यों जो है, अ, किंग जो है लैंड डोनेट कर रहा है। तो एक ने कहा कि भैया किंग वीक हो रहा था तो किंग ने लैंड डोनेट कर दिया सो that उसके साथ ही उसकी पार्टी में लोग आ जाए। और दूसरे स्कॉलर्स ने कहा कि बेसिकली किंग खुद को सुपरमैन की तरह शो करना चाहते हैं, इसलिए वो कि हाँ प्रजा उनकी तारीफ़ करे कि अरे वाह हमारे राजा कितने अच्छे हैं, इसलिए उन्होंने लैंड डोनेट करा होगा। ठीक है, अब हमने काफ़ी सारे टाइप के लोगों के बारे में इस पूरे दौरान पढ़ लिया कि भैया, अ, समानतास थे, ऐसे कुछ आपने डिफरेंसेस पढ़ लिए, लैंडलेस एग्रीकल्चर लेबर थे, ये वो। बट कुछ ऐसी पॉपुलेशन भी थी जिसके बारे में कहीं भी रिकॉर्ड नहीं हुआ गया है, वो है पेस्ट्रोलिस्ट फिशर फोक, यानी कि जो फिशिंग, फिशिंग वाले लोग थे, जो फिशर फोक हुआ करते थे, हंटर गैदरर जो फॉरेस्ट में रहते थे, हंटर गैदरिंग करते थे, और जो बंजारे होते हैं जो कि जिनकी परमानेंट सेटलमेंट नहीं होती है, समझ गए, जिसको यहाँ लिखा गया है मोबाइल और सेमी सेडेंट्री आर्टिसंस हो गए, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स हो गए, ये कुछ लोग थे जिनके बारे में हमें कोई पर्टिकुलर अकाउंट नहीं मिला है। कुछ आर्टिसंस ऐसे जो इधर से उधर मूव करते रहते कि एक एम्पायर में गए, वहाँ कुछ चीज़ों को बेचा, फिर दूसरे एम्पायर में गए, फिर तीसरे एम्पायर में गए, शिफ्टिंग कल्टीवेटर जो एक जगह से दूसरी जगह पे शिफ्ट करते रहते हैं, इन सब के बारे में हमें जनरल कोई नॉलेज नहीं है क्योंकि इनकी लाइफ के बारे में किसी ने रिकॉर्ड नहीं करा और ना ही इन्होंने खुद करा। तो ये मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि ये बुक में गिवन है कि हमें अभी तक सिर्फ कितने लोगों के बारे में हमने पढ़ा, लैंडलेस एग्रीकल्चर लेबर और जिन पे लैंड था, जिन पे कुछ छोटा लैंड था। अब उसके अलावा भी हमारे यहाँ पे अलग-अलग लोग थे, जैसे कि fish folk community, hunter gatherers, ये कम्युनिटीज़ भी हुआ करती थी। अब लैंड ग्रांट्स अपने ये वाला टॉपिक ख़त्म। अब चलते हैं हमने नेक्स्ट टॉपिक पे, टाउन्स एंड ट्रेड। ये बहुत आसान है, अब चैप्टर जो है जल्दी से कंप्लीट होने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो सब कंप्लीट है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे जो है हम पढ़ेंगे न्यू सिटीज़ के बारे में। तो आपको पता चल चुका है महाजनपद बनने शुरू हो गए थे और हमें पता चला उनके बारे में सिक्स सेंचुरी बीसी से। अब महाजनपद के जो शहर होते थे वो कैसे होते थे, तो और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट शहर रहे थे उस ज़माने के वो कौन-कौन से थे, तो ये हमें बताया गया है कि पाटलिपुत्र जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविंशियल सेंटर था। इनफैक्ट वो तो मगध की कैपिटल था। वो कहाँ पे सिचुएटेड था? वो सिचुएटेड था रिवराइन रूट्स पे, यानी कि उसके आस गंगा नदी जा रही थी तो वो रिवर रूट जो है प्रोवाइड करता था। तो हमेशा जो बड़े शहर होते थे, जो बहुत लोग जाते होंगे और बहुत सारी पॉपुलेशन रहती होगी, वो बेसिकली ऐसी जगहों पे सिचुएटेड होते थे। जैसे कि उज्जैनी, उज्जैनी मैंने आपको बताया था कि वो सेकंड प्रोविंशियल सेंटर है मगध का, वो लैंड रूट पे है, ठीक है। पुहार जो है, पुहार कोस्ट पे सिचुएटेड था, ये एक बहुत फेमस टाउन हुआ करता था, बड़ा फेमस शहर था ये उस ज़माने का, ठीक है। सी रूट्स के आसपास के इसका पूरा का पूरा एरिया मिल जाता था। मथुरा जो था, मथुरा के आसपास में तो सारा लैंड है, बट ये बहुत फेमस था क्योंकि यहाँ पे बहुत पॉपुलेशन थी और यहाँ का मार्केट बहुत बसलिंग रहता था, यानी कि मार्केट में बहुत सारे लोग जाते थे, तो एक ट्रेड के लिए, प्रॉफिट के लिए ये काफ़ी इमर्जिंग सेंटर था और यहाँ पे बहुत सारे लोग कल्चर पर्पस के लिए भी, कल्चरल के लिए और पॉलिटिकल एक्टिविटी यहाँ पे बहुत ज़्यादा रहती थी। तो ये पाँच फेमस शहर हमें बताए गए हैं और वो क्यों इतने फेमस थे, क्यों इतने इंपॉर्टेंट थे उस ज़माने में। जैसे आज के समय पर हम कहते हैं ना, ये कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, ये मेट्रोपॉलिटन सिटी है, उसी इस तरीके से आप ये समझ सकते हो कि ये सिक्स सेंचुरी बी सी ए के दौरान के मोस्ट फेमस शहर हैं ये, और इनका फेमस होने का कारण भी है। जैसे पाटलिपुत्र गंगा रिवर के किनारे की ट्रिब्यूटरीज मिलती है, बहुत लोग आ जा सकते हैं। उज्जैनी लैंड रूट पे है, बहुत लोग वहाँ आ सकते हैं। पुहार कोस्ट पे है तो वहाँ पे ट्रेड के लिए कोई भी एम्पायर है उनको भैया इनके अभी ट्रेड लिंक में पढ़ लोगे आप आगे, बाहर के देशों से भी हमारे ट्रेड लिंक्स थे, तो पुहार पे जाता होगा सब कुछ और वहाँ से लोड हो गया, बाकी जगहों पे जाता होगा। और मथुरा मार्केट सेंटर था, कल्चरल पर्पसेस के लिए ये काफ़ी फेमस थे, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है अर्बन पॉपुलेशन। अब यहाँ पे अर्बन मतलब है शहर, तो हम शहरी पॉपुलेशन के बारे में जानेंगे। जैसे इससे रिसेंटली मैंने आपको गांव की पॉपुलेशन के बारे में बता दिया, अब हम जाते हैं अर्बन पॉपुलेशन के बारे में। अब देखो अर्बन पॉपुलेशन के बारे में जानना आसान नहीं है। जैसे हड़प्पा में तो हमें क्या करा, हड़प्पा की तो खुदाई हो गई थी क्योंकि वहाँ पे सेटलमेंट नहीं थी तो खुदाई हो गई। बट आज के ज़माने, अब भैया मथुरा, अब वहाँ पे हम कितनी खुदाई कर सकते हैं, इतने सारी सेटलमेंट है। पाटलिपुत्र, पटना, कितनी खुदाई हो जाएगी वहाँ पे, वहाँ पे आज के ज़माने में लोग रह रहे हैं तो वहाँ एग्जैक्वेशन करना इतना पॉसिबल नहीं है। बट जितना हमने एग्जैक्वेशन करके पता चलाया है उससे हमें पता चला है कि हाँ अमीरी गरीबी का फ़र्क था हमारे शहरों में भी। जो अमीर लोग थे, ऐसे कुछ आर्टिकल्स मिले हैं जिन्हें देख के पता चल रहा है कि हाँ भैया ये अमीर लोग यूज़ करते होंगे। अब ऐसा कैसे पता चलता है अमीर लोग यूज़ करते हैं, वो मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कुछ आर्टिकल जो निकले जिनकी अमाउंट कम है तो वो ज़्यादातर ऐसा माना जाता है कि हाँ ये लग्जरी होगी, सिर्फ अमीर लोग ही उसे अफोर्ड कर पाते होंगे। और जो अमाउंट, जो ऐसे आर्टिकल जो बहुत ज़्यादा एग्जैक्वेशंस के दौरान बाहर आते थे उसको रेगुलर बेसिस का मान लिया जाता था कि हाँ ये नॉर्मली सब लोग यूज़ कर लेते होंगे। तो डिफरेंसेस ऑब्वियसली थे हमारे यहाँ शहरों के अंदर भी, ठीक है। तो जब एग्जैक्वेशंस हुई तो पॉटरी, बाउल, डिशेस मिला करती थी।
ब्लैक वेयर पॉलिश के, काली सी पॉलिश हो रखी थी उस पर और वो हमने मानी है कि भाई वो अमीर लोग यूज़ किया करते थे। प्रोबेबली हमने मानी है, क्या पता वो सबके घरों में होती हो, बट हमें बहुत कम मिली है तो इसलिए हम कहते हैं कि रिच पीपल की हो। ऑर्नामेंट्स हमें मिले खुदाई करने पे, टूल्स हमें मिले, वेपन्स हमें मिले, गोल्ड सिल्वर कॉपर के बहुत सारे अलग अलग मटेरियल्स के।
ओके, अब जो है सेकेंड सेंचुरी बीसी में हमें बहुत सारे वोटिव इंस्क्रिप्शंस मिले। मैंने आपको कहा था कि अब हम जानेंगे शहर के लोगों के बारे में, तो शहर के लोगों के बारे में जानने के लिए हमें एक सोर्स मिलती है जो है वोटिव इंस्क्रिप्शन। वोटिव इंस्क्रिप्शंस क्या होते हैं? तो गाइस मैंने आपको ये चैप्टर के बहुत डिटेल वे में पढ़ा रही हूँ, कोई एक भी चीज़ ऐसी नहीं होगी जो एग्जाम के लिए आपकी रह जाए, आपको मतलब समझ में ना आए। वोटिव इंस्क्रिप्शन बुक में स्मॉल बॉक्स में बता रखा है, एग्जाम में वन मार्कर में आ सकता है। ये कुछ ऐसी इंस्क्रिप्शन है जिसमें गिफ्ट के बारे में मेंशन किया गया है या डोनेशन या गिफ्ट जो दिए जाते हैं रिलीजियस इंस्टीट्यूशन को, ठीक है। तो ये बहुत सारा शहर में होते थे कि भाई कोई इंसान है, उन्होंने रिलीजियस इंस्टीट्यूशन में कोई चीज़ डोनेट करी, कोई चीज़ गिफ्ट करी, तो उसकी इंस्क्रिप्शन, इस वाली इंस्क्रिप्शन को बोला जाता था वोटिव इंस्क्रिप्शन। जैसे लैंड ग्रांट्स को मैंने कहा ना, लैंड ग्रांट्स होते थे, तो ये थे वोटिव इंस्क्रिप्शन। शहर में ये बहुत सारे मिले। अब उन इंस्क्रिप्शन से हमें शहर के लोगों के बारे में पता चल गया। अब वो कैसे पता चला? क्योंकि उन इंस्क्रिप्शन पे कैसा लिखा होता था, सिटी का नाम लिखा होता था और उस इंसान का नाम लिखा होता था और वो उसकी ऑक्यूपेशन क्या है, यानी कि वो आर्टिसन है, वो फार्म या फिर वो कोई मर्चेंट है, ठीक है, वो कोई टीचर हो गया, वो कौन है जिसने वो पर्टिकुलर चीज़ डोनेट करी है या गिफ्ट करी है। उससे हमें पता चला कि शहर में किस प्रकार की ऑक्यूपेशन, जैसे अभी क्या हमारे यहाँ सिटी में कितनी ऑक्यूपेशन है, there are teachers, there are doctors, there are lawyers, ठीक है, अलग अलग हमारे पास बहुत सारी ऑक्यूपेशन है। पूरा आप सोचते ही रहोगे बहुत ऑक्यूपेशन है, मैंने तो बहुत कॉमन आप लोगों के सामने रखी है। तो ऐसे ही शहर में उस ज़माने में क्या ऑक्यूपेशन हुआ करती थी वो हमें पता चली इंस्क्रिप्शन से, जिससे हमें शहरी पॉपुलेशन के बारे में पता चला। तो शहर में होते थे वॉशिंग फोक्स, यानी कि धोबी हुआ करते थे, वीवर्स हुआ करते थे, स्क्राइब्स हुआ करते थे। स्क्राइब कौन होते हैं? जो लिखते हैं, ठीक है। कारपेंटर्स होते थे, पॉटर्स होते थे, goldsmith, blacksmith, officials, religious teacher, merchants and king, ये हुआ रहा करते थे शहरों के अंदर, ठीक है। अब शहरों में गिल्ड और श्रेणीज भी होती थी, गिल्ड और श्रेणीज भी हुआ करती थी।
गिल्ड आप
अब गिल्ड और श्रेणीज क्या हो गई, अ, मतलब आप समझ लो ये ऑर्गेनाइजेशंस होती थी, ठीक है, जिनका अलग-अलग अपना काम होता था, ठीक है। तो काफ़ी गिल्ड्स और श्रेणीज होती थी, जैसे कुछ है जो रॉ मटेरियल को प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है, कोई एक पर्टिकुलर श्रेणी के श्रेणी हो गया या आप उसे गिल्ड कह सकते हो, उनका काम क्या होगा, उसमें पर्टिकुलर लोग होंगे और उनका काम क्या होगा, रॉ मटेरियल इकट्ठा करना जो भी शहर में ज़रूरत होगा, ठीक है। दूसरी श्रेणी हो गई जिसमें लोग जो है प्रोडक्शन करेंगे कि रॉ मटेरियल आ गया, अब वो प्रोडक्शन वाली श्रेणी के हो गए। नेक्स्ट होते थे जो मार्केट तक फिनिश प्रोडक्ट को पहुंचाएंगे, जैसे हमने पढ़ा है ना प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी एक्टिविटी, तो उस सबको करने के लिए जो लोग होते थे उन्हें अलग-अलग उनकी ऑर्गेनाइजेशन होती थी और उन ऑर्गेनाइजेशंस को हम गिल्ड और श्रेणीज कहते थे। It is likely that the craft persons use the range of iron tools to meet the growing demands of urban elites. अब कुछ क्राफ्ट पर्सन भी रहा करते थे
शहरों के अंदर, तो वो आयरन टूल्स का यूज़ उन्होंने करना शुरू कर दिया था, क्योंकि शहरों में अलग अलग चीज़ों की ज़रूरत होती होगी, जैसे कपड़े हैं तो उनके, उनको सजावट करनी है उसकी, या कोई घर में पॉटरी यूज़ हो रही है तो उस पर कुछ क्राफ्टिंग हो रही है, मतलब अलग अलग चीज़ों के लिए तो वहाँ पे अच्छे टूल्स, आयरन टूल्स भी यूज़ होने स्टार्ट हो गए थे। तो यहाँ से हमें शहरों के बारे में पता चला। अब देख रहे हो हिस्टोरियंस को कैसे मतलब पता लगाना पड़ता होगा कि भाई शहर में क्या लोग रहा करते थे, उसके लिए उन्होंने कौन सी इंस्क्रिप्शन से पता लगाया, ठीक है, किस टाइप के लोग रहा करते थे वो टूल्स देख के पता लगाया, समझ गए। तो ये पता चल गया हमें शहरों के बारे में। अब हम बात करते हैं six point three trade in the subcontinent, क्योंकि मैंने अभी आपको इतना सब कुछ बताया, अभी प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी एक्टिविटीज़ से रेगुलेटेड जो श्रेणीज वगैरह थे उसके बारे में बताया। तो अब बात करते हैं ट्रेड की, कि पूरे हमारे कंट्री में जो है पूरे के पूरे अलग अलग जो ये एम्पायर्स थे इनका ट्रेड कैसे था। तो भाई हमारे ट्रेड लिंक्स हड़प्पा के समय से ही थे, ये तो आपको पता है, उस समय में भी ओमान वगैरह से हमारा ट्रेड चलता था। अब सिक्स सेंचुरी बीसी के बाद ट्रेड जो था सब कॉन्टिनेंट में वो बहुत ज़्यादा फैल चुका था, सेंट्रल एशिया तक पहुंच चुका था, साउथ ईस्ट एशिया तक पहुंच चुका था और चाइना तक भी पहुंच चुका था, जो हमारे ट्रेड लिंक्स थे। जो सक्सेसफुल मर्चेंट्स होते थे उनको अलग अलग नाम दिए जाते थे। पता है मर्चेंट्स अलग अलग टाइप के होते थे। कुछ होते थे पेडलर्स जो चल के एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, अलग अलग ट्रेड रूट्स होते थे और उन ट्रेड रूट्स पे ना कई बार लूट हो जाती थी, तो उससे जो कई राजा होते थे वहाँ पे अपनी सिक्योरिटी प्रोवाइड करते थे। तो ट्रैवलर्स आया करते थे, कोई ट्रैवलर्स आते हैं भैया कहाँ अलग अलग एम्पायर्स से आने हैं, हमारे इंडिया आते थे स्पाइसेस खरीदने के लिए या जो ब्यूटीफुल स्टोन्स हमारे यहाँ मिलते हैं वो सब खरीदने के लिए बहुत मर्चेंट्स आए हैं। अभी आप चैप्टर फाइव में पढ़ोगे कितने ट्रैवलर्स इंडिया आते थे अलग अलग चीज़ों की खरीदारी करने के लिए अपने एम्पायर के लिए। तो कुछ पेडलर्स होते थे और कुछ सी फेयरर्स होते थे, यानी कि जो समुद्री रास्ते से आते थे। वो काम सबसे रिस्की होता था क्योंकि रास्ते में समुद्री लुटेरे होते होंगे, बट वो काफ़ी ज़्यादा अमीर रहा करते थे जो सी फेयरर्स होते थे। कुछ काफ़ी अमीर अमीर मर्चेंट्स हुआ करते थे। तो इस तरीके से ट्रेड लिंक्स हमारे काफ़ी ज़्यादा होते थे। तो यहाँ पे आपको आप कुछ इंपॉर्टेंट वन मार्कर्स यहाँ पे बताए गए हैं जो यहाँ पे आपको मार्क करनी है। तो जो सक्सेसफुल मर्चेंट्स, मर्चेंट यानी कि जो काफ़ी अमीर अमीर मर्चेंट्स हुआ करते थे, उनको जो है अलग अलग नाम दिए गए थे तमिल टेक्स्ट में भी और प्राकृत लैंग्वेज में भी। तो तमिल टेक्स्ट में जो सक्सेसफुल मर्चेंट होते थे उन्हें कहा जाता था मसातुवन, ठीक है। तो ये स्पेलिंग याद कर लो, ये वन मार्कर है कि तमिल टेक्स्ट में जो है या तमिल में जो है मर्चेंट जो सक्सेसफुल वाले होते थे या आपको सक्सेसफुल बिजनेसमैन कह सकते हो आप, उनको क्या कहा जाता था। और जो प्राकृत लैंग्वेज में सक्सेसफुल मर्चेंट्स या यू कैन से बिजनेसमैन उनको कहा जाता था सेठीस या फिर सेठ जैसे हम कह देते हैं ना, एंड सातवाहास, ठीक है। एंड जो बहुत ज़्यादा अमीर होते थे उनको ऐसे कहा जाता था, ठीक है। अब क्या चीज़ें का ट्रेड लिंक हुआ करते थे, तो कौन कौन से गुड्स थे जिनको ट्रेड किया जाता था, जो ट्रेड के लिए यूज़ होते थे, तो वो आप यहाँ पे देखो, सॉल्ट, ग्रेन, क्लॉथ, मेटल के ओर्स, फिनिश प्रोडक्ट भी जैसे स्टोन, टिम्बर, मेडिसिनल प्लांट, ठीक है, ये तो बहुत कम है, बहुत सारी अलग अलग टाइप के स्पाइसेस, ये सबको हम ट्रेड करते थे। पेपर जो काली मिर्च है वो हाईली डिमांडेड थी रोमन एम्पायर के अंदर, तो वो हम वहाँ ट्रेड करते थे। और टेक्सटाइल जो हो गई, कपड़ा जो हमारा हो गया, जो हमारा मसलिन कपड़ा था, मलमल का कपड़ा जो होता है वो तो इतना मशहूर था कि ऑल ओवर वर्ल्ड आप समझ लो, मतलब जितने हमारे ट्रेड लिंक्स थे वहाँ वहाँ पे ट्रेड करा जाता था, ठीक है। और जो है अलग अलग टाइप के मेडिसिनल प्लांट्स, तो आप यहाँ देख रहे हो मेडिसिनल प्लांट्स के लिए हमारी कंट्री, हमारा सब कॉन्टिनेंट कितना ज़्यादा मशहूर था। ये ट्रांसपोर्ट होते थे पहले तो पूरे इंडिया में, जहाँ से है समझ लो कोई प्लांट, कोई कहाँ पे कहीं चीज़ उग रही है, प्रोड्यूस हो रही है, पहले वो वहाँ तक जाएगी जहाँ से आपको आगे ट्रेड करना है। तो हमारे कॉन्टिनेंट के अंदर भी, यानी कि पूरे एम्पायर्स अलग अलग के अंदर भी जो है पूरा ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी ज़रूरी थी, और उसके बाद वहाँ से जहाँ पे उनको पहुँचाना है, ठीक है। तो ट्रांसपोर्टेशन की प्रॉपर मैनेजमेंट हुआ करती थी। और Arabian sea to Mediterranean sea तक प्रॉपर ट्रांसपोर्टेशन था, क्योंकि हमारे रोमन एम्पायर से लिंक था। अब रोमन एम्पायर तक पहुंचना है तो इस ट्रेड रूट को तो हमें फॉलो करना ही होगा। तो काफ़ी अच्छा ट्रेड सिस्टम भी था। अब आते हैं, अब ट्रेड की बात हो रही है तो ट्रेड कैसे होगा भाई, पैसों से होगा। तो आ गया topic 6.4 coins and the king. तो इस तरीके से आपका चैप्टर पर्टिकुलरली कनेक्टेड रहता है। अब कॉइन्स से हमें अपनी हिस्ट्री के बारे में बहुत कुछ जानने को मिला, क्योंकि कॉइन देखा, कॉइन पे रूलर की फोटो है, पीछे कुछ कुछ लिखा हुआ है, तो उस वाली लैंग्वेज को डिसाइफर करा, जान लिया कौन से रूलर है, कौन सी डायनेस्टी है, क्या है इन्होंने बताया। तो कॉइन्स काफ़ी हेल्प करते हैं हमें हिस्ट्री के बारे में जानने के लिए। तो जो है कॉइन्स के आने के बाद एक्सचेंज करना काफ़ी ज़्यादा आसान हो गया था, ट्रेड करना, जैसे बार्टर सिस्टम था ना, तो बार्टर सिस्टम ऑब्वियसली डिफिकल्ट होता होगा। अब कॉइन्स आने के बाद जो है चेंज होना, बहुत एक्सचेंज करना, ख़रीदारी करना काफ़ी ज़्यादा आसान हो गया था, ठीक है। तो सिक्स सेंचुरी बीसी से हमें सिल्वर और कॉपर के कॉइन्स मिलने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। अब कॉइन्स जो है ज़्यादातर तो किंग ही इशू करा करते थे। कई बार पावरफुल मर्चेंट्स, यानी कि कोई बहुत अमीर मर्चेंट जो है वो भी अपने कॉइन छपवा देते थे, मिंट करवा देते थे। कई बार बैंकर्स भी अपने अपने कॉइन्स रखते थे, और कई बार जो टाउन्स पीपल हैं, जो अलग-अलग टाउन के पीपल हैं, वो भी अपने कॉइन्स जो है वो मिंट करवाते थे, ठीक है। अब पहला कॉइन जो हमें मिला था वो कौन से मिले थे, फर्स्ट कॉइन कौन से कॉइन थे वो, ऐसे पहले कॉइन जिनके ऊपर रूलर की फ़ोटो बनी थी, नीचे नाम लिखा गया था, वो पहले कॉइन हमें मिले थे इंडो ग्रीक्स, ठीक है। कौन से राजाओं के थे वो, इंडो ग्रीक राजाओं के थे, जिन्होंने कंट्रोल करा था north western part of the subcontinent में in the second century B C. तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए कि पहला कॉइन जो इस पे रूलर की फ़ोटो थी और नीचे नाम लिखा गया था, वो वाले कॉइन सबसे पहले हमें कौन से मिले थे, तो वो हमें इंडो ग्रीक किंग के मिले थे। नाम नहीं बताया गया कौन सा इंडो ग्रीक किंग है वो, और ये सेक्शन, सेकेंड सेंचुरी बीसीई के थे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये है वो coin, a coin of the Indo Greek king Menander नाम है इनका। तो ये इनकी फ़ोटो लगी हुई है, पीछे नाम लिखा हुआ है, नहीं ये फोटो है और ये पीछे नाम लिखा हुआ है इनका, ठीक है। तो इस तरीके के कॉइन हमें मिलने स्टार्ट होते हैं, ठीक है। उसके बाद कुषाणा रूलर्स के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया था कि ये वो रूलर्स थे जिन्होंने गोल्ड कॉइन, ठीक है, गोल्ड के कॉइन्स इन्होंने छापने शुरू करे एंड फर्स्ट सेंचुरी सीई में लिख करे थे ये। और इनके जो कॉइन्स होते थे वो रोमन कॉइन्स, जो रोमन एम्पायर के कॉइन्स थे उनसे काफ़ी रिजेंबल करते थे, ठीक है। अब इसके बाद जो रोमन कॉइन, जो हमारा ये गोल्ड कॉइन्स है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ होने लग गए इंडिया में, थ्रू आउट द कॉन्टिनेंट हमें गोल्ड कॉइन्स काफ़ी ज़्यादा मिलते थे, ठीक है।
इनफैक्ट you know हमें काफ़ी बार जो है हमारे कंट्री के अंदर रोमन कॉइन्स भी मिले, रोमन एम्पायर के कॉइन, तो उससे हमें पता चला ऑब्वियसली हमारे ट्रेड लिंक होंगे उनसे, तो उनके कॉइन्स हमें यहाँ पे मिले हैं, ठीक है। अब कुछ एक कम्युनिटीज़ भी और जैसे मैंने कहा टाउन्स पीपल भी अपने अपने कॉइन इशू करते थे। तो हमारे को पंजाब एंड हरियाणा में यहूदीज़ के कॉइन मिले हैं फर्स्ट सेंचुरी सीई के। तो इन्होंने अपने खुद के कॉइन्स बना रखे थे, इनके कॉइन्स कॉपर के भी होते थे और कई बार जो है इनके कॉइन्स जो है हाँ कॉपर के ही थी इनके कॉइन्स। अब मोस्ट स्पेक्टेकुलर गोल्ड कॉइन यानी कि गोल्ड की भी मतलब बहुत प्योर फॉर्म के गोल्ड के कॉइन्स पता है कौन से रूलर बनाते थे? गुप्ता एम्पायर के रूलर, जिसके बारे में अभी हमने पढ़ा भी था, वो बनाते थे सबसे इंपॉर्टेंट मतलब बढ़िया वाले गोल्ड के कॉइन्स। अब सिक्स सेंचुरी से gold coins taper off, taper off मतलब हमें मिलने बहुत कम हो गए। ये सिक्स सेंचुरी, अभी सिक्स सेंचुरी सीई की बात हो रही है, ये सिक्स सेंचुरी बीसी से मिलने शुरू हुए थे, सिक्स सेंचुरी सीई तक हमारे को गोल्ड कॉइन्स मिलने बहुत रिड्यूस हो जाते हैं। तो अब उस पर भी आर्कोलॉजिस्ट के दो उनका कहना है, कुछ कहते हैं कि शायद जिस एरियाज़ में अब हम सर्च कर रहे हैं वहाँ अब गोल्ड कॉइन्स नहीं मिल रहे, हमारे को शायद ट्रेड के रास्ते बदल गए हों, शायद पहले रोमन एम्पायर से ज़्यादा ट्रेड हो रहा, अब किसी और एम्पायर से ट्रेड हो रहा हो, वहाँ हमने एग्जैक्वेशन नहीं करी, शायद वहाँ करेंगे तो वहाँ गोल्ड कॉइन ज़्यादा मिल जाए। और कुछ कहते हैं कि नहीं अब गोल्ड इतना गोल्ड के कॉइन्स नहीं बना रहे जा रहे होंगे, ठीक है। तो ऐसे दो इस पर लोगों का सोच है। तो विद दिस ये भी आपका टॉपिक कंप्लीट। अब आते हैं हम टॉपिक नंबर सेवन पे, नाम ही ऐसा इस टॉपिक का, back to basics how inscriptions are deciphered. तो कहानी जहाँ शुरू करी थी वहीं आके ख़त्म करनी होगी। कहानी शुरू हुई थी हमारी ब्राह्मी स्क्रिप्ट से और खरोष्ठी स्क्रिप्ट से, जिसको जेम्स प्रिंसेप ने डिसाइफर करा था। तो अब जानेंगे कि एक्चुअली में डिसाइफर किया कैसे था। बहुत डिटेल में नहीं बता रखा है, बट जो बता रखा है वो बता देती हूँ कि कैसे जेम्स प्रिंसेप जी ने जो है ब्राह्मी लैंग्वेज को और खरोष्ठी लैंग्वेज को जो है डिसाइफर किया होगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं ब्राह्मी लैंग्वेज की, ठीक है।
तो चलो पढ़ते हैं कि कैसे हुई थी ब्राह्मी खरोष्ठी स्क्रिप्ट जो है डिसाइफर, ठीक है। तो बेसिकली जितनी भी हमारी मॉडर्न इंडिया की लैंग्वेजेस हैं उनको डिराइव करा गया था ब्राह्मी की स्क्रिप्ट से, ठीक है। अब तो ब्राह्मी की स्क्रिप्ट कैसे डिसाइफर हुई थी, तो यूरोपियन स्कॉलर यानी कि जेम्स प्रिंसेप हो गए और भी बहुत सारे स्कॉलर जो होंगे साथ में उनके, और बहुत सारे इंडियन पंडित्स ने क्या करा, उन्होंने जो कंटेम्प्रेरी बंगाली स्क्रिप्ट है बंगाली लैंग्वेज की और जो देवनागरी स्क्रिप्ट जो है, जो देवनागरी लिपि है, उसको पढ़ते हुए, उसकी मैन्यूस्क्रिप्ट्स को देखते हुए ये ब्राह्मी वाली को ऐसा कंपेयर वगैरह करा इन्होंने, ठीक है। उसके बाद बहुत सारे संस्कृत वाले भी मैन्यूस्क्रिप्ट्स को, इंस्क्रिप्शंस को देखा गया। काफ़ी सारे लोगों को ऐसा लगता था दैट जो कुछ भी ब्राह्मी लैंग्वेज में लिखा जाता था या फिर जो भी अर्लियर इंस्क्रिप्शंस है उनको देख के मतलब ऐसा कन्फ्यूजन टाइप का रहता था। और फिर बहुत मेहनत करी जेम्स प्रिंसेप जी ने और इन सब लोगों ने, एंड फाइनली ब्राह्मी स्क्रिप्ट को इन्होंने पता लगा लिया। तो बेसिकली हमारे को डिटेल में नहीं बता रखा है कि वो सब प्रोसेस कैसे हुआ होगा, वो जानना इतना आसान भी नहीं है, बट जैसे भी करके काफ़ी मेहनत करके और सब कुछ अंडरस्टैंडिंग करके ये आपको याद रखना है कि बंगाली लैंग्वेज की स्क्रिप्ट से और देवनागरी स्क्रिप्ट से कंपेयर करके ब्राह्मी स्क्रिप्ट को डिसाइफर करा गया था, ठीक है। ये आपको इस लाइन में क्या बता रखा है, जो स्कॉलर्स होते थे वो अर्ली इंस्क्रिप्शंस को कई बार संस्कृत मानते थे कि कोई बहुत पुरानी इंस्क्रिप्शन निकलती थी तो उन्हें लगता था संस्कृत में लिखी गई है, बट फिर वो आगे चल के हमें पता चला गया था कि जो अर्लीस्ट इंस्क्रिप्शन है ये वन मार्कर है,
कि जो सबसे पुरानी, मतलब बहुत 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 पुरानी इंस्क्रिप्शंस हमें मिली हैं, they were in fact in Prakrit, वो प्राकृत भाषा में थी। हिस्टोरियंस को लगता था संस्कृत में है। तो it was only after decades of मेहनत, बहुत सारी मेहनत करने के बाद, पेन्स टेकिंग एफर्ट्स लिखा है यहाँ पे, तो आप मेहनत कह सकते हो। सेवरल एपिग्राफिट्स, सिर्फ जेम्स प्रिंसेप नहीं, तभी मैंने आपको कहा था नॉट ओनली जेम्स प्रिंसेप, बहुत सारी एपिग्राफिट्स ने मिलके जो है आ, क्या डिसाइफर करी थी, ब्राह्मी स्क्रिप्ट, ठीक है। और कब करी थी, 1838 में। आ गया आपके पास एक डेट इवेंट, तो इसको आप लिख लीजिए। अब आते हैं हम how was Kharosthi read. Kharosthi के बारे में कैसे पता चला था हमारे को, तो story of Kharosthi is different. जैसे कि ब्राह्मी, अ, के बारे में हमने तो देवनागरी स्क्रिप्ट और बाकी लैंग्वेजेस की स्क्रिप्ट से पता लगाया, खरोष्टी की हमने पहचान करी एक कॉइन की मदद से। एक कॉइन हुआ करते थे, उनके को कॉइन से चेक करा गया था।
खरोष्टी ऊपर जो
अब कॉइन से कुछ उन्हें कॉइन्स ऐसे मिले कि उस कॉइन के ऊपर जो रूलर का नाम लिखा हुआ था, कुछ थोड़ा पार्ट ग्रीक में लिखा गया था, ग्रीक भाषा तो बहुत लोगों को आती है, और कुछ लिखा गया था खरोष्टी स्क्रिप्ट में। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने जिन लोगों को ग्रीक आती थी उनकी मदद लेके इस चीज़ को डिसाइफर करा। जैसे कि एक रूलर का नाम लिखा हुआ था जिसका नाम है एपोलोडटस, ठीक है। ये जो रूलर था इसके नाम में भी ए आ रहा था, और वैसे ही, अ, जो खरोष्टी स्क्रिप्ट है उसमें भी ए आ रहा होगा। तो इस तरीके से उन्होंने कंपेयर करके पता लगाया कि भाई ये खरोष्टी स्क्रिप्ट है। यहाँ पे भी गाइस हमें डिटेल में नहीं बताया गया खरोष्टी कैसे डिसाइफर हुई, बट हाँ इसमें कॉइन की मदद से ग्रीक लैंग्वेज में जो ए यूज़ करा जाता है उसकी मदद से खरोष्टी को डिसाइफर किया गया था, ठीक है। With Prinsep identifying the language of Kharosthi inscription as Prakrit, it became possible to read longer inscription as well. तो भाई अब खरोष्टी स्क्रिप्ट डिसाइफर हो गई थी तो हम प्राकृत लैंग्वेज भी पढ़ पा रहे थे, और मैंने आपको बताया अभी कि जो अर्लीस्ट इंस्क्रिप्शन है वो प्राकृत में लिखी गई थी, तो फिर हमारा काम और आसान हो गया हिस्ट्री को जानने का कि अब हम प्राकृत की इंस्क्रिप्शंस भी पढ़ पा रहे थे। तो ये आपको समझ में आ गया how Kharosthi was read. अब आते हैं हम से historical evidences from the inscriptions. अब आपने प्रिंसिप के साथ में नेक्स्ट वर्ड पढ़ा था पहले टॉपिक में पियादसी, तो अब हम पियादसी के बारे में वाला जो टॉपिक है उसके बारे में समझेंगे।
अब हम पियादसी
तो देखो हमें काफ़ी सारी इंस्क्रिप्शंस ऐसी मिली जिसके में लिखा हुआ था पियादसी। पियादसी का मतलब आपको पता है प्लीजेंट टू बिहोल्ड। और काफ़ी सारी इंस्क्रिप्शन ऐसी मिलती थी जिसमें देवयान पिया लिखा होता था। देवयान पिया मतलब है बिलविड ऑफ द गॉड्स, और ये दो वर्ड्स किसी एक पर्टिकुलर रूरल के लिए, रूलर, रूलर राजा जो है उसके लिए लिखे गए थे कि एक राजा के बारे में बताया गया और उस राजा का नाम नहीं लिखा है, उस राजा के नाम की जगह पियादसी लिखा है। एक राजा के नाम के बारे में बताया गया है और नाम नहीं लिखा है, उनको क्या बोला गया, बिलविड ऑफ द गॉड्स या फिर आप बोलो देवयान पिया, ठीक है। तो ठीक है भैया, इंस्क्रिप्शन है जिसमें पियादसी और देवयान पिया लिखा है। अब आपको क्या पता है कि जितनी भी अशोका की इंस्क्रिप्शंस थी, अशोका की इंस्क्रिप्शंस में भी कभी भी अशोका का नाम डायरेक्टली नहीं लिया गया था। और जब एपिग्राफिस्ट ने स्टडी करा, उन्हें काफ़ी सारे अशोका की मतलब मौर्यन डायनेस्टी की इंस्क्रिप्शन की तो पहचान हो ही गई होगी उनको, तो उन्हें काफ़ी सारी अशोका की ऐसी इंस्क्रिप्शन मिली जहाँ पे अशोका को पियादसी बोला गया था और देवयान पिया बोला गया था। तो तब जाके जो है आर्कोलॉजिस्ट को और एपिग्राफिस्ट को समझ में आया कि जितनी भी इंस्क्रिप्शन उन्हें ज़्यादातर मिल रही हैं जिसमें पियादसी वर्ड लिखा है, तो यानी कि वो पियादसी वर्ड किसके लिए है या वो देवयान पिया वर्ड किसके लिए है।
वो है हमारे अशोका जी के लिए, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ सकता है। तो by examining the content, style, language and palaeography of the inscription, epigraphist को कंक्लूजन पे आए कि ये सभी इंस्क्रिप्शन सेम रूलर ने इशू करी होंगी। यानी कि आप समझो कि अशोका के बारे में ही उसमें बात हो रही थी। तो पियादसी कौन थे हमारे, वो अशोका थे। तो आप समझो कि किसी और रूलर ने भी अगर अशोका के बारे में कुछ लिखा था तो उन्होंने भी पियादसी लिखा था। और अशोका की इंस्क्रिप्शन जो उनके खुद की इंस्क्रिप्शन थी उसमें भी वो अपना नाम डायरेक्ट नहीं होता था, उनका नाम पियादसी या देवयान पिया हुआ करता था। यहाँ पे आपका चैप्टर फुली कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, हमारा चैप्टर कंप्लीट। अब लास्ट टॉपिक आएगा हमारा। इस टॉपिक में हमें बताई गई है लिमिटेशन, मतलब कंप्लीट इसको पढ़ने के बाद ही होगा, नाम है इसका limitation of the inscriptional evidence. अभी आपको जो कुछ भी मैंने पढ़ा है, अभी मौर्यन डायनेस्टी में ऐसा था, गुप्ता एम्पायर में ऐसा था, ये ऐसा था, वो ऐसा था, लैंड ग्रांट से पढ़ा हमने, अलग अलग इंस्क्रिप्शंस के थ्रू पढ़ा। व्हाट आर इंस्क्रिप्शन, जो सॉलिड सर्फेसेस के ऊपर एनग्रेविंग करके चीज़ें लिखी गई है, वहाँ से हमने अपना पूरे चैप्टर की नॉलेज गेन की है। अब यहाँ हम उनकी लिमिटेशन पढ़ेंगे कि भाई आसान नहीं होता है कि भाई आप इंस्क्रिप्शन से पढ़ के सारा पास्ट पता लगा सकते हो, काफ़ी सारी उसकी लिमिट्स हैं। तो यहाँ हम जान लेते हैं। सबसे पहले टेक्निकल लिमिटेशन होती है कि भाई जब कोई एपिग्राफिक्स है, यानी कि जो स्टडी करते हैं इंस्क्रिप्शन को, उनको काफ़ी मुश्किलें सहनी पड़ती है। जैसे कि कुछ लेटर्स जो हैं वो फेंटली एनग्रेव्ड है, दिखाई नहीं दे। जैसे आप अपनी पुरानी भी कोई बहुत पुरानी नोटबुक देखोगे तो पेजेस जैसे आप करते हो अलग से कलर के हो जाते हैं, तो भाई इंस्क्रिप्शन तो इतने पुराने ज़मानों की है, रैवेजेस ऑफ टाइम उन्होंने झेले हैं, तो काफ़ी सारी इंस्क्रिप्शन ऐसी होती थी लेटर नहीं दिख रहे हैं, ठीक है, अनसर्टेनिटी है, समझ में नहीं आ रहा क्या लिखा है। कुछ इंस्क्रिप्शंस ऐसी होती थी डैमेज होती थी, कोई लेटर मिसिंग है। अब अगर लेटर मिसिंग है, आपने एक वर्ड बीच में से खा गए हैं, मिल नहीं रहा है हमारे को, तो भाई उसका पूरा मीनिंग कैसे बनेगा, एक वर्ड ही पूरे सेंटेंस का मीनिंग बदल सकता है, समझ गए आप। सम इंस्क्रिप्शन की जो स्क्रिप्ट है आज तक अनडिसाइफर्ड है, जैसे कि हड़प्पा वालों की स्क्रिप्ट ही नहीं पता हमें अभी तक क्या है। मैनी इंस्क्रिप्शन वर डिस्ट्रॉयड, बहुत सारी इंस्क्रिप्शन तो डिस्ट्रॉय हो चुकी होंगी, तो आज में ज़माने में हमें जो इंस्क्रिप्शन मिली, हम ये नहीं कह सकते कि ये हमारा पूरा पास्ट है। ये तो शायद उस पास्ट का सिर्फ एक आप समझो कि हैंडफुल हिस्सा हमें समझ में आया इंस्क्रिप्शन से, और भी पता नहीं कितनी अलग अलग बातें हमारे पास्ट में होंगी। नॉट एवरीथिंग जो कुछ भी हुआ करता था वो सब कुछ ऐसा लिखा जाता होगा इंस्क्रिप्शंस में, ज़रूरी तो नहीं है ना जो कुछ भी रोज़मर्रा में चला, जैसे डेली लाइफ जो रूटीन होता था कॉमन लाइफ के लोगों का, उनके बारे में हमें ज़्यादा पता ही नहीं है, उनकी कोई इंस्क्रिप्शंस ही नहीं थी, ठीक है। एग्रीकल्चर कैसे होता था, लोग खुश रहते थे या नहीं, कैसे लोग जो है, इतना कुछ हमें नहीं पता। जैसे राजा और रूलर का और प्रजा का हमने रिलेशन कहाँ से पढ़ा, वो हमने जातका टेल से जाके पढ़ा, ठीक है। नेक्स्ट जो है अब कंटेंट ऑफ इंस्क्रिप्शन कई बार सब्जेक्टिव भी हो सकता है। सब्जेक्टिव मतलब जैसे कि आपको जो जो इंसान ने इंस्क्रिप्शन लिखी तो वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से इंस्क्रिप्शन लिख रहा है, वो सबका देख के नहीं लिख रहा होगा। तो कई बार कंटेंट ऑफ इंस्क्रिप्शंस ऐसे भी हो सकते हैं कि वो उस पर्सन का पर्सपेक्टिव दिखा रहा है, जैसे पर्टिकुलर एक राजा की तारीफ़ करी गई है तो ऑब्वियसली अगर उनके साथ वो राजा अच्छे होंगे तो उन्होंने तारीफ़ कर दी, मे बी कुछ लोग होंगे जो उनसे थोड़ा नाराज़ होंगे, मतलब ऐसे समझ सकते हो आप। इसको कहा जाता है सब्जेक्टिव। आप किसी इंसान के बारे में अपनी सोच लिख रहे हो, इंस्क्रिप्शन में हमें लिखने वाले की सोच पता चली है, तो these are subjective. ये कुछ लिमिटेशन है इंस्क्रिप्शंस के, बट हाँ इंस्क्रिप्शन से ही हमें जितनी भी जानकारी मिली है अपने पास्ट की, ठीक है। तो ये हमेशा ऐसे हिस्ट्री के हर चैप्टर के एंड में आपको बताया जाएगा कि हाँ हमें ऐसा नहीं है कि सब कुछ पता चल चुका है अभी भी, लॉट टू नो, और जो हमें पता भी चला है वो भी ऐसे आसानी से पता नहीं चला है, उसमें काफ़ी सारी ये लिमिटेशन, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हमें सहनी पड़ी। तो विद this ये चैप्टर आपका फुली कंप्लीट हो चुका है। लास्टली हमें यही समझ में आया है कि अभी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें हमें हिस्टोरिकल पास्ट के बारे में नहीं पता है, बट जितनी पता है वो भी बहुत सुंदर है। चलो इस चैप्टर को अब अब एंड करते हैं। ये चैप्टर फुली कंप्लीट हो चुका है, एक भी वर्ड ऐसा नहीं है जो शायद हमने लीव करा होगा, पूरा चैप्टर है, होप आपको क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा।
ओके, तो अब
जो है ये चैप्टर गाइस हमारा फुली कंप्लीट हो चुका है, होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Now I am going, अभी नेक्स्ट चैप्टर पढ़ना है तो जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आप चेक कर सकते हो, हिस्ट्री की पूरी प्लेलिस्ट गिवन है, और सिर्फ हिस्ट्री नहीं पॉलिटिकल, इंग्लिश, ज्योग्राफी सभी सब्जेक्ट जो भी मैं पढ़ाती हूँ जाके आप चेक कर सकते हो, उनकी डिटेल एक्सप्लेनेशन वीडियो आपको हर चैप्टर की मिल जाएंगी। नोट्स के लिए again I am telling you, जो हमारे हैंड रिटन नोट्स है और जो टाइप नोट्स है जो मैंने आप लोगों के लिए क्रिएट करे हैं बहुत ईजी लैंग्वेज के, वो जाके आप मेरी इंस्टाग्राम आईडी से चेक कर सकते हो। सिर्फ नोट्स नहीं, important question, NCERT question, everything is there, तो go and check it out. मैं चलती हूँ, bye bye, take care and best of luck.